First of all good morning to all of you. तो अपन देखते हैं भाई लेक्चर नंबर 11, 455 तक अपन देख चुके थे। अपन स्प्रिंग देखते हैं। स्प्रिंग में अपना क्वेश्चन नंबर 456 ये क्या कहता है? The greatest load which a spring can carry without getting permanently distorted is called. देखो <clears throat> स्प्रिंग के अंदर जो टोटल खेल है ना अपना, क्वेश्चन नंबर 456 है, सारा खेल किसका है? एनर्जी का है। और ये कर्व मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, फर्स्ट यूनिट वाले क्वेश्चन में देखी थी, स्ट्रेन एनर्जी में भी देखी थी हमने। तो स्ट्रेन एनर्जी का ही यूज है इसके अंदर कि स्प्रिंग के अंदर हम क्या है स्ट्रेन प्रोड्यूस करेंगे, उतनी एनर्जी जितनी एनर्जी वो एब्जॉर्ब कर लेगी उसके अगेंस्ट ही क्या है वो लोड को हटाने पर अपनी पुरानी अवस्था में आ जाएगी। उस स्ट्रेन एनर्जी के कारण ही जो स्टोर जो एनर्जी है उसके कारण ही वो जो भी इंपैक्ट लोड है या शॉक है उसको वो झेल सकती है। तो कहाँ तक झेलेगी भाई? यहाँ तक की बात है हमारी। और ये कौन सा पॉइंट होता है हमारा? प्रोपोर्शनल लिमिट या इलास्टिक लिमिट? ये थी हमारी इलास्टिक लिमिट। तो जब यहाँ तक आप खींचते हो <clears throat> सारी स्ट्रेन एनर्जी, चाहे आप यहाँ तक खींचो यहाँ तक खींचो, सारी स्ट्रेन एनर्जी होती है, लेकिन इस पॉइंट तक हमारी स्ट्रेन एनर्जी, इसको हमने एक अलग नाम दे दिया गया है। क्या दिया हमने इसको? रेजिलियंस। रेजिलियंस क्या है हमारी? स्ट्रेन एनर्जी है इस पॉइंट तक, ठीक है ना। अब इसके अंडर अंडर चाहे आप यहाँ तक खींचा तभी रेजिलियंस कहलाएगी, यहाँ तक तभी, अगर आपने यहीं तक खींच दिया बिल्कुल मैक्सिमम आप यहाँ तक खींच सकते हो तो वो क्या कहलाएगी हमारी प्रूफ। प्रूफ का मतलब क्या होता है? मैक्सिमम। तो प्रूफ रेजिलियंस हो चुकी है। बात क्लियर है? और इस वाले पॉइंट पर जिस लोड से आप खींच रहे हो, भाई लोड तो हमारा किसको डिनोट करता है? स्ट्रेस को। और हमारा जो एक्सटेंशन या इलोंगेशन है वो डिनोट करता है स्ट्रेन को। तो ये स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व भी तो होती है। तो एक्चुअल में ये कर्व किसकी होती है? लोड और डिफ्लेक्शन की, ठीक है। तो ये जो लोड होता है वो कौन सा लोड होता है हमारा? वो होता है प्रूफ लोड। और उस पर जो एनर्जी स्टोर होती है वो कौन सी होती है हमारी? प्रूफ रेजिलियंस। तो ये होती है हमारी ग्रेटेस्ट, पूछ रहा है तो ग्रेटेस्ट लोड कौन सा होगा? प्रूफ लोड होगा। तो ऑप्शन 456 में क्या आएगा हमारा? ऑप्शन डी आएगा। आप क्वेश्चन देखते हैं हम चार सौ सत्तावन, four fifty seven, four fifty seven, ये क्या कहता है? The strain energy stored in a spring when subjected to greatest load without being permanently distorted is called. कौन सी होगी स्ट्रेन एनर्जी? मैंने अभी आपको बताया था प्रूफ रेजिलियंस। तो प्रूफ रेजिलियंस कौन सा होता है? मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी। अगर आपने वहाँ तक खींच दिया, आपके मटेरियल को यहाँ तक खींच दिया आपने और उसके बाद छोड़ रहे हो तो फिर वो अपनी पूरी पूरी शेप फिर से गेन कर लेगी। मान लीजिए आपने इसको खींचा और ये यहाँ तक खींच गया, आपने इस पॉइंट तक खींचा है तो ये यहाँ तक खींच चुका है, लेकिन जैसे ही आप छोड़ोगे दो एम एम खींच चुका था, छोड़ोगे तो फिर से वो अपनी पुरानी अवस्था में आ जाएगा। मतलब इसमें टोटल स्ट्रेन या इलोंगेशन क्या रह जाएगी? जीरो एम एम। लेकिन आपने इसे थोड़ा सा भी ज़्यादा खींच दिया, आपने इसे खींच दिया दो पॉइंट दो एम एम, तो इसमें जो पॉइंट दो एम एम स्ट्रेन रह जाएगी थोड़ी बहुत, और वो कौन सी होती है हमारी? परमानेंट या प्लास्टिक स्ट्रेन रहती है। तो इसमें आंसर क्या आएगा हमारा? प्रूफ रेजिलियंस आएगा।
अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर चार सौ अट्ठावन, क्वेश्चन नंबर 458। ये क्या कहता है? The stiffness of a helical spring is expressed as. Stiffness को मैंने लास्ट मिनट में बताया था आपको, डिफ्लेक्शन वाली में स्टिफनेस को हम के या एस किसी से भी नोट कर सकते हो। लोड पर यूनिट डिफ्लेक्शन कहलाती है हमारी स्टिफनेस। जितना ज्यादा स्टिफ होगा उतना ही कम उसमें डिफॉर्मेशन या डिफ्लेक्शन होगा। आप यहां से भी देख सकते हो, अगर ये ज्यादा है तो ये कम है, और अगर ये कम है तो ये ज्यादा है। तो जितना ज्यादा स्टिफ होगा, जितना ज्यादा स्टिफ होगा डिफ्लेक्शन उतना ही कम होगा, ठीक। और स्टिफनेस का अपोजिट होता है हमारा फ्लेक्सिबिलिटी। फ्लेक्सिबिलिटी क्या होता है हमारा? वो होता है डिफ्लेक्शन पर यूनिट लोड, ठीक है ना। तो स्टिफनेस और फ्लेक्सिबिलिटी क्या होते हैं? एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार सौ उनसठ, फोर फिफ्टी नाइन। ये कहता है which type of steel is used to make axle and spring. Axle और स्प्रिंग को बनाने के लिए हम कौन सी स्टील का यूज जनरली करते हैं? Mild steel, high tension steel bars, vanadium steel, H Y S D steel. Actual में कौन सी होती है वो हमारी? वो होती है क्रोम वेनेडियम स्टील। इसका यूज करते हैं अपन। ये शॉक को रोकने के लिए बहुत बेटर मटेरियल होता है। शॉर्ट में इसको बोलते हैं अपन वेनेडियम स्टील। बात क्लियर? तो हमारा ऑप्शन कौन सा आएगा इसमें? ऑप्शन डी आएगा। 461 देखते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 461। पिछला क्वेश्चन 460 था भाई, 461 है क्वेश्चन नंबर 461। A laminated spring is given an initial curvature because, laminated spring जो होती है, लैमिनेटेड स्प्रिंग मतलब कौन सी होगी? जो परत, जिसमें क्या है, परत है, परत, लैमिना मतलब परत। ये कह रहा है इसको स्प्रिंग को ऐसा ना दे करके वो क्या है, यूं देते हैं, स्टार्ट में थोड़ी कर्वेचर देते हैं। क्यों देते हैं ऐसा? अरे भाई जब आप इन स्प्रिंग में लोड कहां पर लगता है, ये सपोर्टेड तो होती है यहां पे और लोड लगता है इनके एंड पर। जब आप लोड एंड पर लगा दोगे, पहले से फ्लैट थी तो ये स्प्रिंग कैसी हो जाएंगी, यूं बेंड हो जाएंगी। ये बेंड होती है हमारे क्या होती है, डिफॉर्मेशन, मतलब ये फेल हो चुकी है। इसलिए हम क्या करते हैं, पहले से ही उसको हम यूं कर्व देते हैं अपर साइड में। तो जब आप इस पर लोड लगाओगे तो लोड लग करके बाद में ये फ्लैट हो सकती है लास्ट, इससे ज्यादा कुछ नहीं हो सकता इसके अंदर। इसलिए अपन क्या करते हैं, उनको पहले से कर्व रखते हैं। क्या आएगा इसमें? It is more economical, no. It gives uniform strength, no. Spring becomes flat when it is subjected to design load. इस स्प्रिंग क्या हो जाती है, अगर आपने पहले से ऐसे बनाई तो ये स्प्रिंग ऐसे होने के बाद में, ऐसे ऐसे लगाने के बाद में वो बाद में फ्लैट हो सकती है। आप पहले से ही फ्लैट ले ली तो वो बैंड हो जाएगी। ये इसका रीजन है हमारा। चार सौ बासठ देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार सौ बासठ। A laminated spring is supported at, laminated spring जो मैंने अभी बताई थी आपको कहां पर सपोर्टेड होती है, मैंने अभी आपको बताया था, इस पे लोड तो लगता है यहां पे और यहां पर सपोर्टेड रहती है। भाई हमारे जो ट्रक वगैरह रहते हैं उसके नीचे देखना आप, एक्सल होता है जिसमें पहिए टिके रहते हैं, उस एक्सल पर यूं यूं रहती है स्प्रिंग, लैमिनेटेड स्प्रिंग, कमानी जिसे बोलते हैं। यहां लोड होता है, टिकी कहां होती है, सेंटर पे, centre and loaded at ends, end पर तो लोड होता है और सेंटर पर टिकी होती है। चार सौ तिरसठ, laminated springs are subjected to, laminated spring, ये जो स्प्रिंग होती है हमारी, इनमें क्या होता है, लोड लग रहा है, इनको डिस्टेंस मिल रही है, तो बेंडिंग मोमेंट आ रहा है, बेंडिंग मोमेंट आएगा तो कौन से स्ट्रेसेस आएंगे इसमें, बेंडिंग स्ट्रेसेस आते हैं। तो कौन से होती है इसमें, बेंडिंग स्ट्रेसेस डेवलप होते हैं। और जो हमारी कौन सी स्प्रिंग होती है, ये होती है हमारी स्पाइरल, इस तरह के घुमावदार शॉकर जो होते हैं हमारे बाइक के, उस प्रकार के जो हमारे, आ, ट्रेन के अंदर रहते हैं ना, इस तरह से स्प्रिंग रहती है गोल गोल घूमती हुई, हेलिकल स्प्रिंग बोलते हैं उसको अपन। तो हेलिकल स्प्रिंग में कौन से, कौन सा मोमेंट होता है, इसमें तो होता है हमारा बेंडिंग मोमेंट, हेलिकल में होता है ट्विस्टिंग मोमेंट। तो बेंडिंग मोमेंट के कारण बेंडिंग स्ट्रेसेस, ट्विस्टिंग मोमेंट के कारण शियर स्ट्रेसेस। तो वहां पर तो हमारे हेलिकल में शियर स्ट्रेस होते हैं और डायरेक्ट स्ट्रेस, और इसमें केवल बेंडिंग स्ट्रेसेस होते हैं। तो चार सौ तिरसठ हो गया। चार सौ चौंसठ क्या कहता है, एक carriage spring of span L, carriage spring हमारी जो लीफ होती है, भाई देखो लैमिनेटेड बोलो चाहे लीफ बोलो चाहे कैरिएज, तीनों का मतलब एक ही स्प्रिंग है हमारी, फ्लैट स्प्रिंग। इस स्प्रिंग की कह रहा है कंसिस्ट ऑफ एन प्लेट, इसमें कितनी प्लेट है भाई, एक दो तीन चार पांच, ऐसे एन प्लेट लग रही है। And, uh, N plates each of thickness T and width B. If the spring carries a load W and modulus of elasticity of the spring is E, then the central deflection. तो डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला अपना three W L cube eight E N B T square. तो ये हमारा फॉर्मूला होता है, ये आपको ध्यान रखना, डायरेक्टली लिखवाया हुआ है मैंने। Three W L cube upon में eight E N B T cube है ये, सॉरी। तो इसका ऑप्शन कौन सा होगा हमारा, ऑप्शन ए आएगा। चार सौ चौंसठ में ए। चार सौ पैंसठ देखिए, चार सौ पैंसठ क्या कहता है, When a closed coil helical spring is subjected to an axial load, closed coil भाई अब उसी की बात हो रही है, मैंने आपको बताया कॉइल के रूप में, कॉइल मतलब घुमावदार, जैसे हमारे शॉकर लगते हैं बाइक के अंदर वो हुए, और जो हमारे ट्रेन में रहते हैं, तो शॉकर में आपने देखा होगा शॉकर इस तरह से होते हैं, उनमें गैप रहता है, शॉकर में क्या रहता है, आपको गैप दिख जाएगा ऊपर, नीचे बिल्कुल चुपके रहती है स्प्रिंग, यूँ बिल्कुल चुपकी रहती है, और ऊपर क्या रहता है, ऊपर गैप रहता है। तो देखो अगर गैप है तो उसको बोलते हैं ओपन कॉइल। कॉइल क्या है, खुली हुई है, और बिल्कुल चुपके हुए हैं तो क्लोज कॉइल। बात क्लियर है, ओपन कॉइल और क्लोज कॉइल। तो ट्रेन में जो वैगन्स में लगी रहती है होती है क्लोज्ड कॉइल। तो ये क्लोज कॉइल की बात कर रहा है, ये कह रहा है close coil helical spring subjected to axial load it is said to be under. Close coil में क्या होता है, टॉर्जन, अभी मैंने बताया था, और हेलिकल में क्या होता है, बेंडिंग होती है। इसमें क्या होगा, टॉर्जन होगा। जबकि हमारा जो ओपन कॉइल होता है उसमें बेंडिंग भी होती है और टॉर्जन, दोनों चीजें होती है। तो 466 देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 466 क्या कहता है। In the analysis of a close coil helical spring under axial load which of the following is are negligible. किस चीज को आप नेग्लिजिबल करोगे, torsion, bending, axial force in the wire. इसके अंदर हम बेंडिंग और एक्सियल फोर्स को नहीं लेते हैं, केवल टॉर्जन को मानते हैं क्लोज कॉइल के अंदर। तो ऑप्शन क्या आएगा, हम किसको नेग्लेक्ट करेंगे, 2 और 3 को, मतलब बी ऑप्शन आएगा, ऑप्शन बी। तो 466 में क्या आएगा, ऑप्शन बी आएगा। 467, the predominant effect of an axial tensile force on a helical spring is, क्या होता है एक्सियल टेंसाइल फोर्स का, हमारे कौन सी हेलिकल, हेलिकल स्प्रिंग ऐसे होती है, इसमें यहाँ लगता है लोड, पी लग रहा है लोड। इस लोड के कारण अगर मैं इस सेक्शन पर देखूँ तो लोड इनटू में डिस्टेंस क्या है, आर रेडियस। तो क्या हो गया ये, ये मोमेंट जनरेट हुआ यहाँ पे, कितना, टी बोलेंगे, ट्विस्टिंग मोमेंट, क्योंकि ये क्या कर रहा है वायर में, ये, ये देखो वायर का क्रॉस सेक्शन ऐसा होगा, इस वायर में क्या कर रहा है ये ट्विस्टिंग मोमेंट उत्पन्न कर रहा है, टी बराबर पी इंटू में आर, इतना मोमेंट उत्पन्न कर रहा है। तो ये ट्विस्टिंग मोमेंट आता है, और साथ साथ में देखो इसको मैं यहाँ पर ट्रांसफर करूँगा तो एक तो ये ट्विस्टिंग मोमेंट आ रहा है, एक यहाँ पर इस तरह से ये पूरा पूरा एज it is यहाँ पर ही ट्रांसफर होगा पी के रूप में। तो एक तो ये फोर्स लगता है कौन सा, शियर फोर्स है क्योंकि सेक्शन पर लग रहा है, और दूसरा ट्विस्टिंग मोमेंट, तो दो चीज लग रही है यहाँ पे। ये कह रहा था प्रीडोमिनेंट इफेक्ट, सब मेन इफेक्ट क्या होता है इसका, ट्विस्टिंग होता है। ये जो एक्सियल लोड आपने लगाया इसके कारण इसके सेक्शन पर क्या आएगा हमारा, ट्विस्टिंग मोमेंट उत्पन्न होगा। 468, क्वेश्चन नंबर 468 देखते हैं। A closed coil helical spring is subjected to a torque about its axis. The spring wire would experience. तो अगर टॉर्क लग रहा है तो उसमें कौन सा स्ट्रेस होगा, बेंडिंग स्ट्रेस होगा, एक्सियल शियर स्ट्रेस होगा या टॉर्जनल शियर स्ट्रेस होगा। टॉर्क लग रहा है तो टॉर्जनल शियर स्ट्रेस ही होगा। बेंडिंग स्ट्रेस लिख रहा है इसमें, दूसरा लिख रहा है डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस, तीसरा लिख रहा है डायरेक्ट शियर स्ट्रेस, चौथा टॉर्जनल शियर स्ट्रेस। इसमें कौन सा आएगा हमारा, टॉर्जनल शियर स्ट्रेस। 468 में डी। 469, pick up the correct statement from the following. A wire wound in spiral form is called helical. Wire को आप यूँ स्पाइरल फॉर्म में घुमाओगे तो उसको हेलिकल स्प्रिंग बोलेंगे क्या? बिल्कुल सही बात है।
The pitch of a close coil spring is very small. Pitch का मतलब क्या होता है? देखो ये हमारी स्प्रिंग ऐसे है, तो स्प्रिंग में मैं हॉरिजॉन्टल से, वह जो आपकी बाइक है ना, बाइक, बाइक में इस तरह से घूमती है स्प्रिंग, तो हॉरिजॉन्टल से अगर ये मैं देख रहा हूं ना ये वाला एंगल, ये कितना बन रहा है एंगल का, दो स्प्रिंग के बीच में एंगल, तो ये जो एंगल होता है उसी को अपन क्या बोलते हैं, पिच बोलते हैं। तो क्लोज कॉइल में तो बिल्कुल चिपका रहता है, आप सॉकर में नीचे वाले देखो, नीचे वाली जो स्प्रिंग है ना यूं बिल्कुल चिपकी मिलेंगी, आपको गैप नहीं दिखेगा, मतलब पिच क्या है, बहुत कम है, उसकी एंगल बहुत कम है। तो बी कह रहा था pitch of a close coil spring is very small, बिल्कुल सही बात है। सी कह रहा था angle made by the coil with horizontal is called the angle of helix, उसको एंगल ऑफ हेलिक्स बोलते हैं, बिल्कुल सही बात है। जो हॉरिजॉन्टल से बनाता है एंगल उसको एंगल ऑफ हेलिक्स बोलते हैं, अल्फा पिच, सॉरी ये तो हमारा एंगल होता है हॉरिजॉन्टल से जो बनाता है ये तो होता है हमारा अल्फा, और ये जो एंगल जो दो स्प्रिंग के बीच बनता है वो होती है हमारी पिच, जो मैंने अभी आपको बताया था। स्प्रिंग के बीच में एंगल तो होता है पिच, और अगर हॉरिजॉन्टल से बना रहे हैं एंगल तो वो होता है हमारा अल्फा हेलिक्स बोलते हैं। बिल्कुल सही है, तीनों ही ऑप्शन हमारे सही हैं, ऑल आर करेक्ट। अब देखें क्वेश्चन नंबर 470। 470 क्या कहता है, the angle of twist of a close coil helical spring under an axial torque is given by. भाई क्या पूछ रहा है ये, एंगल ऑफ ट्विस्ट, तो T L upon G J होता है हमारा। तो देखो भाई यहां पर टी तो टी है हमारा, एल लेंथ, कॉइल की मेरे को कंप्लीट लेंथ चाहिए यहां से यहां तक की। आपको मालूम है एक चूड़ी ऐसे होती है, उसकी परिधि एक, एक की परिधि क्या होगी, two pi R, two pi R into अगर मैं सबसे गुणा कर दूं मेरे नौ, मतलब एन, एन नंबर ऑफ घूम रही है, कितनी घूम रही है, एक दो तीन चार पांच, ऐसे जितनी भी चूड़ियां हैं, एक चूड़ी की लेंथ कितनी हो जाएगी परिधि के बराबर टू पाई are. मेरे को कंप्लीट की निकालनी है तो टू पाई are को मैं नंबर ऑफ चूड़ी से गुणा कर दूं तो टोटल लेंथ आ जाएगी, नहीं आ जाएगी पूरी स्प्रिंग की। तो टोटल लेंथ को मैं क्या लिख सकता हूं, two pi R N upon में जी, तो जी होता है हमारा जो हमारा मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी है, इसको आप सी से भी डिनोट कर सकते हो, एन से भी, जी से भी, किसी से भी करो आप। जे क्या होता है, polar moment of inertia, pi D four by thirty two, thirty two मेरा ऊपर चला गया। तो मैं इसको पूरे को सॉल्व करता हूं, देखो क्या आ गया, थीटा बराबर बत्तीस दूनी चौसठ pi sixty four pi R N upon में पाई से पाई कैंसिल हो चुका है, सॉरी सिक्सटी, बत्तीस दूनी चौंसठ टी आर एन अपॉन में जी डी फोर। रेडियस को कन्वर्ट करता हूं डायमीटर में तो डी बाय टू हो गई, ठीक है ना, ये डी बाय टू हो चुका है तो ये कट चुका है मेरा, ये आ गया बत्तीस टी डी एन अपॉन में जी डी फोर। तो देखो ऑप्शन क्या है इसके अंदर, बत्तीस टी डी एन अपॉन में ई डी। यहाँ पर देखो चारों में नीचे जी की जगह ई लिखा हुआ है, तो भाई उसने क्या है इसको ई लिख दिया है गलती, जबकि अपन नहीं लिख सकते, ये बात ध्यान रखना। चारों में ई लिख दिया तो लिख ही दिया उसने, ई तो होता ही नहीं, मतलब फॉर्मूला तो इनमें से कोई सा ऑप्शन है हमारा, तो उसने ई मान लिया तो कोई बात नहीं, इसको ई मान लो, आप क्या करें भाई, उसने अगले ने गलती कर दी तो ई का ई लिख दिया हमने, तो हमारा ये ऑप्शन कौन सा ऑप्शन है हमारा ए, तो ए आंसर आएगा इसमें, करेक्ट कर लें, आपका आंसर बी दे रखा है, बी नहीं है, आंसर ए आएगा, करेक्ट कर लेना इसमें 470 में ए आएगा, ऑप्शन ए, 470 में ऑप्शन ए आएगा। अब करते हैं हम 471। Consider a close coil helical spring of radius R subjected to a load P. The spring consists of n turns of wire with wire radius R. The stiffness of the spring is. Stiffness क्या होती है हमारी? स्टिफनेस जो होती है हमारी वो होती है लोड अपॉन में डिफ्लेक्शन। बात क्लियर है क्या नहीं? तो लोड अपॉन में ये जो हमारी डिफ्लेक्शन होता है, डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला हमने पीछे देखा था जस्ट, जो हमारा इसमें डिफ्लेक्शन आएगा सी डी फोर अपॉन में सी डी फोर अपॉन में आर क्यूब एन, ये अपना फॉर्मूला रहता है इसका, लोड अपॉन डिफ्लेक्शन से ये निकल के आएगा अपना। ड-, जो अपना डिफ्लेक्शन होता है वो चौंसठ आर क्यूब एन अपॉन में डब्ल्यू सी डी फोर होता है ये। जब आप इसके अंदर भाग दोगे चौंसठ डब्ल्यू आर क्यूब, चौंसठ डब्ल्यू आर क्यूब है एन अपॉन में सी डी फोर, ये होता है हमारा डिफ्लेक्शन। कौन से केस में? ये हेलिकल स्प्रिंग का डिफ्लेक्शन है। जैसे उसका था हमारा, आ, थ्री डब्ल्यू एल के अपॉन में eight E N B T cube, same ऐसे ही इसका डिफ्लेक्शन होता है चौंसठ W R cube N upon में सी डी फोर। वो लीफ का था, ये हेलिकल का है। तो आप डब्ल्यू में इसका भाग दोगे तो डब्ल्यू अपॉन में ये करोगे, डब्ल्यू से डब्ल्यू कैंसिल हो जाएगा, सी डी फोर अपॉन में चौंसठ आर क्यूब एन आएगा हमारा, चौंसठ आर क्यूब एन। तो इसमें ऑप्शन कौन सा हमारा, सी डी फोर अपॉन में चौंसठ एन आर क्यूब, लेकिन ये ऑप्शन तो हमारा इसके अंदर है ही नहीं, इसको डायमीटर को रेडियस के टर्म में लिख रहा है, तो इसको आप रेडियस के टर्म में लिखोगे तो डायमीटर क्या होता है हमारा, रेडियस का दुगना होता है, तो चौंसठ आर क्यूब एन, दो का दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह बटे चौंसठ सी, रेडियस को स्मॉल are से डिनोट कर रखा है, सी आर फोर अपॉन में कैपिटल आर क्यूब एन, सोलह से कट गया तो आ गया सी आर फोर अपॉन में four R cube N, C small R four upon में four R cube N. C को जी बोल रखा तो आंसर कौन सा हो गया हमारा, ये ऑप्शन हो गया बी। बात क्लियर है क्या नहीं? इस तरह से ध्यान रखना भाई, इसको उतार लेना कहीं पे, डिफ्लेक्शन, हेलिकल स्प्रिंग का डिफ्लेक्शन है, क्लोज को हेलिकल स्प्रिंग का डिफ्लेक्शन ये होता है, ठीक है।
अपन नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार सौ बहत्तर। क्वेश्चन नंबर चार सौ बहत्तर क्या कहता है? चार सौ बहत्तर कहता है if two springs of stiffness K one and K two are connected in series, series का मतलब ऐसे लगा रखी है, एक स्प्रिंग ये है उसके नीचे दूसरी लगा दी, इसकी के वन है और इसकी के टू है। इसकी जगह अगर हम कोई एक स्प्रिंग लगा दें तो उसकी इक्विवेलेंट स्टिफनेस को हम कैसे ज्ञात करेंगे? जब सीरीज में होती है ना तो जो इक्विवेलेंट जो स्टिफनेस होती है हमारी वो होती है वन अपॉन, इसको कैसे निकालते हैं अपन इक्विवेलेंट को, इस तरह से निकालेंगे, वन अपॉन के इक्विवेलेंट बराबर one upon K one plus one upon K two. तो आपको के इक्विवेलेंट निकालना है, आप एलसीएम ले लो, तो वन अपॉन के इक्विवेलेंट बराबर K one K two LCM K one plus K two. तो के इक्विवेलेंट निकालना तो के इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, ये इसको ऊपर कर दो आप, तो के इक्विवेलेंट बराबर K one K two upon में K one plus K two आ गया ये। अगर हमारी पैरेलल में होती दो स्प्रिंग, एक ऐसे है एक ऐसे है, तो आपका ये के वन है ये के टू है, इन दोनों की जगह अगर मैं एक लगाता हूँ और उसका के इक्विवेलेंट पूछ रहे हैं तो पैरेलल के केस में कुछ नहीं, दोनों को आप जोड़ दो सिंपली, ये होता है। और सीरीज के केस में कैसे निकालते हैं, इस तरह से निकालते हैं। तो दो का फॉर्मूला फिक्स हो चुका है, के इक्विवेलेंट बराबर K one K two upon K one plus K two, option A आएगा। चार सौ तिहत्तर देखते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर चार सौ तिहत्तर। Two closed coil spring of stiffness S and two S are arranged in series in one case and in parallel in the other case. दो है, एक में तो उनको सीरीज में लगा रखा है, इसकी स्टिफनेस एस है और इसकी टू एस है, और एक, एक अरेंजमेंट में उन दोनों को पैरेलल में लगा रखा है। ठीक, the ratio of stiffness of spring connected in series to parallel, series में जो स्टिफनेस आएगी के इक्विवेलेंट क्या होती है मेरी, K one K two upon K one plus K two. Parallel में क्या होती है, K one plus K two. इन दोनों का रेशो पूछ रहा है, तो ये के इक्विवेलेंट कितनी हो गई, एस इंटू में two S upon S plus two S, और ये हो गई मेरी एस प्लस टू एस। तो ये मेरी वैल्यू कितनी आई, टू एस स्क्वायर अपॉन में थ्री एस बराबर एस से एस कैंसिल, तो दो बटे तीन एस। तो ये तो आई है मेरी किसमें, दो बटे तीन एस, ये तो आई है सीरीज में, और यहां से कितनी आ गई, दो और एक तीन एस। इन दोनों का रेशो पूछ रहा है, तो क्या रेशो हो जाएगा, दो बटे तीन एस बटे तीन एस, एस से एस कैंसिल, दो बटे नौ आ गया आंसर। आंसर क्या आएगा मेरा? दो बटे नौ, ऑप्शन डी आएगा। ऑप्शन डी हो चुका है चार सौ तिहत्तर में। इस तरह से निकालेंगे, सिंपल क्वेश्चन था। चार सौ चौहत्तर, for the system of spring shown in figure the equivalent spring stiffness is. इसमें पहले तो एक छोटा सा आप करेक्शन कीजिए भाई, ये के जो है दस किलो न्यूटन पर मीटर, ये जो के है ना इसको आप चालीस कर देना, इस वाले को चालीस कर देना और इस वाले को कर दो आप तीस किलो न्यूटन पर मीटर, और ये है मेरा बीस किलो न्यूटन पर। इसकी इक्विवेलेंट पूछ रहा है, कैसे निकालूं मैं? ये तो भाई मेरी, ये दोनों सीरीज में है, ये दोनों इसके पैरेलल में, तो पहले तो मेरे को इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, इन दोनों को मेरे को एक सिंगल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। सिंगल में कैसे करूंगा? इक्विवेलेंट निकाल करके। फिर जब ये सिंगल में कन्वर्ट हो जाएगी तो फिर मेरी तीनों स्प्रिंग पैरेलल में हो जाएंगी, उन पैरेलल का मैं निकालूंगा। इनको सॉल्व कैसे करते हैं? सबसे पहले आप सीरीज वाले को इक्विवेलेंट बनाओ, फिर सीरीज वाले को बनाने के बाद फिर आप पैरेलल वाले की निकाल लो। तो पहले मेरे को इसको सीरीज में बनाना है, तो सीरीज में बनाऊंगा तो इसकी एक ही बनेगी इन दोनों की, ठीक। तो एक जो बनेगी इन दोनों की, इसकी तो वही वही रहेगी के बराबर तीस किलो न्यूटन पर मीटर और ये बीस किलो न्यूटन पर मीटर। एक कैसे बनेगी? ये दस और चालीस है, तो इसकी एक कैसे बनाऊंगा मैं? देखो वन अपॉन, सॉरी अपन जानते हैं के इक्विवेलेंट बराबर K one K two upon K one plus K two बराबर के वन कितना है दस गुणा चालीस बटे दस प्लस चालीस, पचास हो गया। ये हो गया मेरा चार सौ बटे पचास बराबर आठ किलो न्यूटन पर मीटर। तो ये कितनी आ गई मेरी? आठ किलो न्यूटन पर मीटर। सबसे पहले मैंने क्या किया, सीरीज वाले को इक्विवेलेंट में कन्वर्ट कर दिया। मेरे को इनकी इक्विवेलेंट ही तो निकालनी है। अब ये तीनों मेरी पैरेलल हो गई, अब कोई दिक्कत नहीं है। तो इन पैरेलल का क्या होता है, इन पैरेलल को मैं एक स्प्रिंग में कन्वर्ट कर सकता हूं। और इसकी स्टिफनेस क्या होगी पैरेलल के केस में, क्या होती है, तीनों को जोड़ देते हैं अपन। तो पैरेलल के केस में होती है मेरी K one plus K two plus K three. तो के वन कितनी है, बीस प्लस आठ प्लस तीस बराबर अट्ठावन किलो न्यूटन पर मीटर। तो इसकी क्या होगी मेरी अट्ठावन kilo newton per metre, answer A आएगा। तो आप इसको करेक्ट कर लेना। अब आप देखो क्या करेंगे, फिर से बता देता हूं मैं आपको।
सबसे पहले तो मैं सीरीज वाले को कन्वर्ट करूँगा एक सिंगल में, ये मैंने कर दिया। अब ये तीनों मेरी पैरेलल हो गई, पैरेलल को भी एक सिंगल में कन्वर्ट कर दूँगा। तो सीरीज को कैसे करोगे, के इक्विवेलेंट बराबर K one K two upon K one plus K two से करेंगे तो आ गई इसकी आठ। जब मैं इसको सीरीज को एक में करूँगा तो इसकी कितनी हो जाएगी, एट किलोन्यूटन पर मीटर। और जब फिर मैं इन तीनों को मैं कन्वर्ट करूँगा पैरेलल को एक सिंगल के अंदर, तो कैसे करूँगा, पैरेलल की क्या होती है इक्विवेलेंट हमारी K one plus K two plus K three, तो इन तीनों को जोड़ दिया मैंने, इस तरह से मैं निकालूँगा 58 किलोन्यूटन पर मीटर। तो आप जो ये ये करेक्शन जरूर कर लेना। ये तो अपना 40 लिख रहा है उसमें, ये 30 लिख रहा है, बुक में थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग हो गई है, तो आप इसको करेक्ट कर लेना, ठीक है। तो 474 में मेरा ऑप्शन आएगा ए। अब अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 475। ये क्या कहता है भाई, in a close coil helical spring subjected to an axial load, other quantities remaining the same, if the wire diameter is doubled then the stiffness of the spring when compared to original one will become. Stiffness की बात कर रहा है ये, और कब बात कर रहा है, डायमीटर को क्या कर दिया इसने, डायामीटर को कर दिया है दुगना। तो स्टिफनेस जो इसकी होती थी अपनी, वो क्या होती थी, सी डी फोर अपॉन में चौसठ एन आर क्यूब। अभी देखा था हमने सी डी फोर अपॉन में चौसठ एन आर क्यूब होता है। तो आपको दिख रहा है स्टिफनेस हमारे डायमीटर पर कैसे डिपेंड कर रही है, डायमीटर की पावर चार। बाकी चीज तो कांस्टेंट रखेंगे हम, तो डायमीटर तो इंक्रीज हुआ है, कितना कर दिया, दुगना कर दिया। तो जब आप टू डी की पावर चार करोगे तो कितना, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह गुना, तो कितना बढ़ जाएगा ये, स्टिफनेस हमारी इंक्रीज हो जाएगी कितनी, सिक्सटीन टाइम। तो जब आप दुगना करोगे तो स्टिफनेस हो जाएगी सिक्सटीन टाइम्स इंक्रीज हो जाएगी। अब अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार सौ छिहत्तर देखते हैं। तो भाई अपन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार सौ, क्वेश्चन नंबर चार सौ छिहत्तर। ये क्या कहता है, ये कहता है two, two close, two close coil springs A and B of the same material, same wire and same number of turns. सारी चीज सेम उसकी, सेम मटेरियल की है, सेम वायर की है और सेम नंबर ऑफ टर्न्स की are subjected to an axial load of W. दोनों पर लोड भी सेम लग रहा है। Mean diameter of spring A is half that of spring B. बस अंतर किसके अंदर है, ये मान लो स्प्रिंग ए है और ये बी है, इसका डायमीटर डी है तो इसका कितना है, हाफ है। यही तो बोल रखा है इसने, mean diameter of A is half that of B. अब ये कह रहा था ratio of deflection on spring B to that spring A will be. Deflection का रेशियो पूछ रहा है, ये मान लो डेल्टा ए और ये डेल्टा बी है, तो डिफ्लेक्शन रेशियो किसका, डेल्टा बी और डेल्टा ए का पूछ रहा है। तो आप जानते हो डिफ्लेक्शन क्या होता है, चौसठ W R cube N upon में सी डी फोर। इसका भी क्या होगा, चौसठ W R cube N upon में सी डी फोर। आप बताइए मेरे को, अगर इसका डायमीटर डी है तो इसका हाफ है, तो इसकी अगर रेडियस मान लो आर है तो इसकी रेडियस भी तो हाफ होगी, एक ही चीज है। डायमीटर बोलेगा तो रेडियस भी वही रिलेशनशिप होगी इसके बीच में। तो इसमें देखो आप, ये डेल्टा बी का डिफ्लेक्शन तो ये है, डेल्टा ए का ये है, इसमें सारी चीज सेम है, डब्ल्यू भी सेम है, ये कैंसिल, चौसठ ये cancel, N cancel, number of turn same है, सी डी फोर से सी डी फोर कैंसिल, केवल क्या बच गया आर क्यूब अपॉन में आर क्यूब. इसका आर कितना है भाई, बी का आर कितना है, आर है, और इसका आर कितना है, इसका है आर बाई टू। मैं यहां पर लिख देता हूं आर बाई टू का क्यूब। बात क्लियर है कि नहीं, क्योंकि इसकी जो रेडियस है वो कितनी है, हाफ है इसकी, तो ये ऊपर तो हो गया मेरा आर क्यूब और नीचे हो गया आर बाई टू का क्यूब, तो दो का क्यूब ऊपर जाएगा तो क्या आ गया, बाकी आर क्यूब से आर क्यूब कैंसिल, क्या आया आठ, तो कितना गुना हो गया हमारा एट टाइम्स। तो आंसर क्या आएगा चार सौ छिहत्तर में ए आएगा। अब देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर चार सौ सतहत्तर, क्वेश्चन नंबर फोर सेवेंटी सेवन देखते हैं क्या कहता है ये। क्वेश्चन नंबर फोर सेवेंटी सेवन ये कहता है भाई, an open coil helical spring of mean diameter D, number of coils N and wire diameter D is subjected to an axial force P, the wire of the spring will be subjected to. भाई ये कह रहा है क्लोज कॉइल, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या आती है, close coil. Close coil spring ऐसी होती है हमारी, ये स्प्रिंग ऐसी है कि अगर मैं इसके निचले हिस्से को यूं खिसकाऊं ना तो ये यूं मूव हो जाएगी, मतलब स्प्रिंग कैसी हो जाएगी, ऐसी हो जाएगी। अगर इसको इधर तरफ खिसकाऊं तो भी खिसक जाएगी। अरे भाई अपने पेन की जो स्प्रिंग नहीं होती है क्या, स्प्रिंग वाले पेन होते हैं, उस वाले फ्लिप वाले जो पेन होते हैं उसमें जो स्प्रिंग रहती है वो कौन सी स्प्रिंग होती है हमारी, ओपन कॉइल। तो उसके अंदर देखो क्या हो रहा है, बेंडिंग भी हो रही है, इस तरह से घूम रहा है नहीं घूम रहा है वो, बेंडिंग भी हो जाती है, स्प्रिंग हमारे मूव भी हो जाती है, उसके अंदर हमारा, आ, ट्विस्टिंग भी होती है हमारी स्प्रिंग के अंदर। तो इस प्रकार की स्प्रिंग के अंदर सारी चीज होती है, बेंडिंग भी होती है, ट्विस्टिंग भी होती है, शेयरिंग भी होती है। लेकिन अगर हमारी क्लोज कॉइल होती है, जैसे हमारे कौन से शॉकर, बाइक के शॉकर को थोड़ी ना आप ऐसे कर लेते हो, उसको नहीं कर पाते, वो होती है हमारी क्लोज कॉइल हेलिकल स्प्रिंग। तो उसके अंदर केवल क्या होता है, ट्विस्टिंग मोमेंट और शियर फोर्स। इसमें बेंडिंग, ट्विस्टिंग, शियर सारी चीज होती है, इसमें केवल ट्विस्टिंग, शियर। और लेमिनेटेड वाले में क्या होती है, केवल लेमिनेटेड वाले में होता है केवल, अ, बेंडिंग मोमेंट और शियर। तो देखो आप सारी चीज को याद करो, लेमिनेटेड बेंडिंग शियर, इसमें ट्विस्टिंग शियर, और इसमें सारी चीजें बेंडिंग, ट्विस्टिंग और शियर। ये हमारा, तो आप ध्यान से पढ़ना, ओपन कॉइल लिखा है या फिर क्लोज कॉइल, हमारा आंसर आएगा इसमें combined shear, bending and twisting, option C आएगा। तो अपनी ये वाली यूनिट कंप्लीट हो चुकी है। अब अपन देखते हैं नेक्स्ट यूनिट का, अब अपन देखते हैं next unit four, next unit का four seventy eight question. Next unit कौन सी हमारी, ये है direct bending and Direct and bending stresses. Eccentricity is defined as the 478, eccentricity is defined as the distance from the load to the eccentricity कहां से कहां तक की डिस्टेंस होती है भाई? मान लीजिए हमारा ये सेक्शन है और अगर मैं यहां पर लोड लगाता हूं तो इस लोड की एसेंट्रिसिटी कहां से लेते हैं अपन? इसके आउटर हिस्से से लेते हैं क्या, या फिर सॉरी इनर से या आउटर से, या फिर इसके जो सेक्शन का सीजी होता है या सेंटर होता है वहां से लेते हैं। हम कहां से लेते हैं एसेंट्रिसिटी को? उसके सेंटर से लेते हैं, जो सेक्शन है उसके सेंटर से लेते हैं। तो इसमें आंसर क्या आएगा 478 में? Centre of the section. Question number 479, question number 479 ये क्या कहता है? When direct stress is greater than bending stress there will be. अब देखो इस चीज को आप तसल्ली समझ लो एक बार। ये मेरा कोई सेक्शन है कॉलम का, ठीक है, इसके ऊपर ये इस तरह से सेक्शन है कोई कॉलम का। अभी तो मैं आपको कॉलम को सामने से देख रहे हैं अपन, ये सेंटर है इसका, अगर ऊपर से देखोगे ना तो आपका कॉलम ऐसा है कुछ, और ये इसका सेंटर है। मैं लोड को यहां लगा रहा हूं, कहां लगा रहा हूं लोड को? यहां लगा रहे हैं अपन लोड को। बात क्लियर है? तो सेंटर से कुछ दूरी पर है, ये देखो कितनी दूरी पर है, ई डिस्टेंस पर है ये जो लोड लग रहा है। ये ऊपर, ऊपर का हिस्सा में ये दिखा रखा है आपको, ये लो-, ल-, हमारा जो कॉलम है इस तरह से लंबा है। अब देखिए आप इस कॉलम के अंदर एक तो लोड लग रहा है ये पी, ठीक है। अगर अपन इसको सामने से वैसे देखें, इस लाइन के रूप में देखें तो लोड कहां पर लग रहा है, ये हमारा सीधे लोड लग रहा है यहां पर पी, ठीक। तो ये डिस्टेंस क्या है हमारी, ई है, ये डिस्टेंस हमारी ई है। इस लोड के कारण दो चीज होंगी, एक तो यहां पर क्या होगा, ये लोड पी लग रहा है, पी के कारण, इस लोड के कारण तो क्या होगा, कॉम्प्रेशन होगा, और इस लोड इनटू में परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या उत्पन्न हो गया है भाई, बेंडिंग मोमेंट उत्पन्न हो गया। क्या उत्पन्न हो गया है ये, बेंडिंग मोमेंट। कितनी वैल्यू है इसकी, लोड इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो ये लोड दो इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है, एक तो कंप्रेशन होगा इस लोड के कारण, देखो ये लोड लग रहा है पी कॉलम पे, तो क्या होगा इस लोड के कारण, कंप्रेशन। तो उसके कारण कौन से स्ट्रेस होंगे, एक्सियल स्ट्रेस, लोड अपॉन में एरिया, और ये कैसे हो गए, कॉम्प्रेसिव होगा। लेकिन आपको मालूम है जब किसी भी सेक्शन पर मोमेंट लगता है, बेंडिंग मोमेंट लगता है, तो बेंडिंग मोमेंट के कारण कौन से स्ट्रेस आते हैं, M upon I sigma upon Y, मतलब ये आते हैं हमारे सिग्मा बराबर एम इंटू में जेड। कौन से स्ट्रेस है हमारी, बेंडिंग स्ट्रेसेस। तो इस मोमेंट के कारण तो आएगा हमारा बेंडिंग स्ट्रेस सिग्मा बी, इसके कारण आएगा हमारा एक्सियल स्ट्रेस। तभी तो इसको अपन क्या बोलते हैं कि लोड जब हमारा किसी इसेंट्रिसिटी पर लगता है तो उस पर कंबाइंड स्ट्रेसेस लगते हैं। कंबाइंड कौन से, एक्सियल और बेंडिंग, दोनों लग रहे हैं भाई। तो एक्सियल स्ट्रेस तो हमारा पी बाई ए है और बेंडिंग स्ट्रेस हमारा एम बाय जेड होता है, हमारा बेंडिंग स्ट्रेस होता है। आपको मालूम है ना ये M upon I sigma upon Y तो पढ़ चुके हैं हम इसको, I upon Y, I upon Y क्या होता था हमारा जेड हो जाता है, तो सिग्मा बराबर एम अपॉन जेड, तो दोनों स्ट्रेसेस आ गए। अब इसके कारण तो हमको मालूम है एक्सियल स्ट्रेस के कारण तो केवल क्या, क्या होगा, कंप्रेशन, लेकिन बेंडिंग के कारण दोनों चीजें होंगी, टेंशन भी होगी और कंप्रेशन भी। आपको मालूम है बेंडिंग स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा होता है, ये कंप्रेशन और ये टेंशन, तो कंप्रेशन किधर होगा, टेंशन किधर होगा, आप सोचो बेंडिंग मोमेंट मेरा यूँ लग रहा है, ये डायरेक्शन देखो, ये डायरेक्शन है, तो दबा कौन से हिस्से को रहा है सेंटर से, इस वाले हिस्से को तो दबा रहा है, इस वाले हिस्से को उठा रहा है, तो सेंटर से इधर वाले पूरे हिस्से पे तो कंप्रेशन होगा और इस वाले पे टेंशन। अगर मैं इसका बेंडिंग में बेंडिंग स्ट्रेस डायग्राम बनाऊं तो देखो ये बनेगा, ये तो है मेरा कंप्रेशन पॉजिटिव और ये है इससे इधर वाले हिस्से में क्या लगेगा, टेंशन लगेगा। तो ये बात क्लियर हो गई। हमने आप देख लिया दो चीजें बन रही हैं, एक तो ये इस केवल हमने लोड को इसेंट्रिसिटी पर लगाया था पी लोड को, उसके कारण देखो एक तो हमारे डायरेक्ट स्ट्रेस प्रोड्यूस हो रही है ये वाले, ये कौन से हमारे axial stress P by A, और एक हमारे होंगे कौन से, ये बेंडिंग स्ट्रेस होंगे। और बेंडिंग स्ट्रेस कौन से होते हैं हमारे, ये होते हैं हमारे एम बाय जेड। अब देखो, अब सारी चीजें आप देख लीजिए एक बार। अब ये क्या कहता है, when direct stress is greater than bending stress, जब इसकी वैल्यू ज्यादा है इससे, सिग्मा ए की वैल्यू ज्यादा है सिग्मा बी से, मान लो ये वैल्यू हमारी 100 है और ये वैल्यू कितनी है हमारी 30, और ये भी 30 ही होगी, तो इसके ऊपर कंप्लीट पूरे पर कौन से स्ट्रेस होंगे, टोटल स्ट्रेस कौन सा होता है हमारा, टोटल स्ट्रेस तो होगा एक्सियल स्ट्रेस प्लस में बेंडिंग स्ट्रेस, ये दोनों को जोड़ दिया हमने, और बेंडिंग स्ट्रेस हमारे दोनों होते हैं, पॉजिटिव भी होता है नेगेटिव भी होता है। तो आप जब इसकी वैल्यू ज्यादा है और ये नेगेटिव वाला लेकर चलेंगे, अगर आप मान लो नेगेटिव वाला लेकर चल रहा हूं, ये वाली वैल्यू ज्यादा 100 मान लो, ये 30 मान लो, कितना आया 70, 70 मतलब प्लस ही आ रहा है, वैल्यू हमेशा क्या आएगी, प्लस आएगी। अगर ये प्लस लोगे तब तो प्लस आएगी ही आएगी, माइनस लोगे तब भी, भी प्लस आएगी। इसका मतलब क्या है, कंप्लीट पर कौन से स्ट्रेस लगे, ओनली और ओनली कंप्रेशन लगेगा, उसके अंदर किसी प्रकार के टेंसाइल स्ट्रेसेस उत्पन्न नहीं होंगे। तो चार सौ उनहत्तर, चार सौ उन्यासी में क्या आएगा हमारा, ए आएगा कंप्रेशन। इसी पर आगे हमारे काफी सारी चीजें बेस्ड हैं, इसलिए मैंने आपको पहले ही सारी चीजें बता दी, जिसको मैं नहीं पता, बाकी क्लास में मैंने पढ़ाया हुआ है सारी चीजें। तो हमारे जो स्ट्रेसेस होते हैं वो सिग्मा क्या होता है हमारा, sigma A plus minus sigma B होता है। तो सिग्मा ये हमारे कंबाइंड स्ट्रेसेस है, P by A plus minus M by Z ये होता है। तो अब देखते हैं question number four seven four eighty.
The condition for stress to remain wholly compressive is that eccentricity should not be more than. Complete जो हमारा ये है, इसमें मैं कहां कहीं पर लोड लगाऊं तो कितनी दूरी पर लोड लगा सकता हूं मैक्सिमम, कितनी दूरी पर मैं इस लोड को लगा सकता हूं कि कंप्लीट में केवल क्या आए, कंप्रेशन आए, किसी प्रकार की टेंशन मौजूद नहीं हो। उसके लिए मुझे मालूम है <clears throat> जब एसेंट्रिसिटी पर हम लोड लगाते हैं तो उस एसेंट्रिसिटी के कारण ये दो स्ट्रेस डेवलप होते हैं, एक तो एक्सिल और एक बेंडिंग। एक्सिल होता है पी बाई ए, बेंडिंग होता है। पूरे में आपको कंप्रेशन चाहिए, मतलब ये जो हमारे टोटल जो बेंडिंग स्ट्रेस डेवलप होंगे उसकी वैल्यू कितनी हो जाए, जीरो हो जाए। भाई देखो अगर ये वाली वैल्यू ज्यादा है इससे तो हमारे क्या आएगी वैल्यू, हमेशा प्लस आएगी। अगर ये इसके बराबर भी है, मान लो ये माइनस लेके चल रहे हैं ना हम, माइनस वाला, अगर ये इसके बराबर भी है तो वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। अगर ये वैल्यू इससे कम है तो वैल्यू माइनस आएगी। माइनस का मतलब क्या है, टेंशन। तो कंप्रेशन कौन से केस में आ रहा है, प्लस हो चाहे जीरो हो। तो आ, इसकी वैल्यू मैक्स हम कितनी दूरी पर रख सकते हैं मैक्सिमम, जब हमारा कंप्लीट है जो बेंडिंग स्ट्रेस है जीरो, तो वो दूरी निकालनी है हमको एसेंट्रिसिटी, तो मैं इसमें पुट करता हूं। तो मैंने आ, जो हमारे टोटल स्ट्रेस है उसको कितना पुट कर दिया, जीरो। तो ये P by A minus M, moment क्या होता है, पी इंटू में ई तो था हमारा, भाई load into perpendicular distance, eccentricity तो थी, अपॉन में मैंने कर दिया जेड। तो आप इसको इधर भेजोगे तो क्या आ गया, पी ई बाय जेड बराबर पी बाय ए। अब यहां से देखो पी से पी कैंसिल, तो ई बराबर क्या आ गया, जेड बाय ए। मतलब अगर मैं लोड को इस जेड अपॉन ए इसेंट्रिसिटी पर रखता हूं सेंटर से, चाहे इधर चाहे इधर चाहे इधर चाहे इधर, चारों तरफ कितनी भी दूरी पर जेड बाई ए दूरी पर अगर मैं रखता हूं तो मेरा जो स्ट्रेसेस होंगे कैसे होंगे, प्योर कंप्रेसिव, किसी प्रकार की टेंशन उत्पन्न नहीं होगी। और हमको यही चाहिए क्योंकि टेंशन उत्पन्न होते ही क्रैक आ जाएंगे कॉलम के अंदर। तो हमारा आंसर क्या होगा, जेड बाय ए। इस क्वेश्चन को मैक्सिमम 99% बच्चे इसको गलत करेंगे, उसका ऑप्शन लगाएंगे बी बाई सिक्स, क्योंकि वो रट करके आए हैं। बी बाई सिक्स किसका होता है, बी बाई सिक्स जो एसेंट्रिसिटी होती है, बी बाई सिक्स जो एसेंट्रिसिटी होती है वो होती है रेक्टेंगल की। उसने कुछ बोला ही नहीं रेक्टेंगल या स्क्वायर या फिर सर्कुलर, उसने तो केवल क्या बोला कि कितनी दूरी पर रखें जेड बाई ए। इसका मतलब ये जो फॉर्मूला है हमारा जेड बाई ए एसेंट्रिसिटी, ये हमारी जनरल इक्वेशन हो गया, जनरल फॉर्मूला हो गया। अब आपको रेक्टेंगल का निकालना है तो इसी फॉर्मूले से निकालो, आपको स्क्वायर का निकालना है तो इसी से निकालो, आपको सर्कुलर का निकालना तो भी इसी से निकालना पड़ेगा। मैं आपको एक बार निकाल के दिखाता हूं रेक्टेंगल का। तो रेक्टेंगल के लिए जेड एसेंट्रिसिटी निकालना चाह रहा हूं मैं, तो Z upon A rectangle, Z कितना होता है, B D square by six, area कितना होता है B into D, B D से बी डी कैंसिल, तो केवल क्या बच गया डी बाय सिक्स। तो अगर हम डेप्थ के अलोंग चलेंगे तो देखो आ गया ना डी बाय सिक्स, और अगर विड्थ के अलोंग चलेंगे तो जेड क्या होता है D D B square by six upon में बी डी, तो हमारा आंसर आ जाएगा बी बाय सिक्स। तो रेक्टेंगल के लिए इसी से आई है हमारी इसेंट्रिसिटी कितनी कि बी बाय सिक्स तो इतनी इधर तरफ रख सकते हैं और बी बाय सिक्स इधर। तो अगर वो रेक्टेंगल बोलता तो हमारा आंसर बी बाय सिक्स होता, उसने कुछ नहीं बोला, जनरल चीज बोली है केवल, तो हमारा आंसर क्या है जेड बाय ए। तो चार सौ अस्सी में क्या आएगा हमारा बी आएगा। अब अपन देखते हैं चार सौ इक्यासी, क्वेश्चन नंबर चार सौ इक्यासी देखते हैं। चार सौ इक्यासी क्या कहता है, चार सौ इक्यासी, for rectangular foundation of width B eccentricity of load should not exceed the. अब ये क्वेश्चन में भी कंफ्यूजन क्या, ये अगर रेक्टेंगल है उसके लिए इसेंट्रिसिटी कितनी होनी चाहिए, यहां ये मान लो बी है और ये हमारा डी है, थोड़ा बड़ा बनाता हूं, डेप्थ डी है तो देखो सेंटर से बी बाय सिक्स तो इधर और बी बाय सिक्स इधर, सेंटर से डी बाय सिक्स ऊपर और डी बाय सिक्स नीचे। सेंटर से बी बाय सिक्स तो आप इधर रख सकते हो और बी बाय सिक्स इधर। सेंटर से मतलब ये पॉइंट और ये पॉइंट, और ये सेंटर से डी बाय सिक्स तो ऊपर और डी बाय सिक्स पॉइंट नीचे। तो इन चारों पॉइंट को अगर मैं मिला दूं ऐसे तो ये क्या बन गया, ये ये बन गया मेरा कोर सेक्शन या फिर कर्ण सेक्शन, कोर सेक्शन या फिर कर्ण बोलते हैं इसको, कोर भी बोलते हैं सिंपली। तो अगर आपसे इसेंट्रिसिटी पूछता है तो सेंटर से मेजर करते हैं, तो इसेंट्रिसिटी कितनी है, बी बाई सिक्स इधर और डी बाई सिक्स ऊपर, इतनी दूरी पर आप रखते हो। और अगर वो बोल रहा है कि कोर डिस्टेंस बताओ, तो कोर डिस्टेंस तो क्या है, यहां से यहां तक की दूरी हो गई भाई, तो B by six plus B by six B by three, D by six plus D by six D by three. यही इंपॉर्टेंट चीज थी क्योंकि ऑप्शन में आपको ये बी बाई थ्री भी मिलेगा, बी बाई सिक्स भी मिलेगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो तसल्ली से पढ़ना कि उसमें वो इसेंट्रिसिटी पूछ रहा है या फिर कोर सेक्शन पूछ रहा है। अगर वो कहता है कोर सेक्शन कितना रखोगे कंप्रेशन के लिए, तो B by three, eccentricity B by six. बात क्लियर है कि नहीं? और सर्कुलर अगर होता है हमारा तो सर्कुलर में होता है ये दूरी हमारी कितनी, ये दूरी होती है हमारी, इसेंट्रिसिटी तो होती है डायमीटर का डी बाई एट और ये भी डी बाय एट और टोटल डिस्टेंस कितनी होगी? डी बाय फोर। वो आएगा तो मैं आपको बता दूँगा। तो इसमें आप उसने आपसे क्या पूछा है? इसेंट्रिसिटी पूछी तो आंसर क्या आएगा? डी बी बाय सिक्स आएगा। इसेंट्रिसिटी पूछी तो बी बाय सिक्स, चार सौ बयासी। The maximum dimension of a core section for rectangular cross section under eccentric loading on a column is, क्या होती है भाई? अब इसने क्या पूछ लिया आपसे? कोर सेक्शन की डायमेंशन पूछी है, तो कोर सेक्शन डायमेंशन क्या है? बी बाय थ्री और डी बाय थ्री ये। और ये कैसा बन रहा है कोर सेक्शन? स्क्वायर है क्या? नहीं, स्क्वायर तो तब होता जब ये एंगल कितना होता मेरा? 90 डिग्री होता। 90 तो है नहीं, ये तो कैसा बन रहा है? समचतुर्भुज है हमारा। ये तो हमारा क्या है? ये रोम्बस है हमारा, रोम्बस है। तो रोम्बस की ये डिस्टेंस अपन निकाल सकते हैं इजीली आराम से। तो देखो इसमें आंसर क्या आएगा मेरा? ऑप्शन डी आएगा। क्वेश्चन नंबर चार सौ तिरासी, चार सौ तिरासी क्या कहता है? Which eccentric load if placed within the central core shown in figure below does not produce tension in the column cross section. इन चारों में से कौन सा आएगा भाई? ये भी बहुत कंफ्यूजन है। मैंने बोला आप चारों पॉइंट को मिला दो, चारों पॉइंट को ऐसे मिलाना, ऐसे थोड़ी मिलाओगे आप, यूँ यूँ, ये बिल्कुल गलत है। ऐसे मिलाना है, point to point, point to point मिलाओ। अब ऐसे में भी हमारे देखो दो ऑप्शन, एक तो सी है और डी है। ये क्यों है? कंफ्यूजन के लिए कि आप इसको गलत करो, क्योंकि बहुत सौ को तो यही ध्यान रहेगा भाई बी बाय सिक्स और डी बाय सिक्स। अरे बी बाय सिक्स तो इसेंट्रिसिटी थी, ये डिस्टेंस तो कितनी होगी? B by six plus B by six बराबर बी बाय थ्री। तो ऑप्शन देखो सी आएगा या फिर डी, ऑप्शन आएगा हमारा डी आएगा। बात क्लियर है? तो चार सौ तिरासी में क्या आएगा? डी आएगा। क्वेश्चन नंबर चार सौ चौरासी देखिए, क्वेश्चन नंबर चार सौ चौरासी क्या कहता है? The core of a rectangular section with sides B and D is, core पूछ रहा है बी और डी इसकी साइड है, ये कोर ये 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 पूछ रहा है आपसे यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस को एक्स मान लो, तो ये आप कैसे निकालोगे? ये पहली बात तो आप इसको किस तरह से निकालोगे एक्स को? ये देखो ये एक्स है, ये दूरी कितनी है भाई? बी बाय सिक्स, ये दूरी कितनी है भाई? डी बाय सिक्स। तो कर्ण निकालना है, तो कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, खत्म बात। तो एक्स स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर बाय छत्तीस प्लस डी स्क्वायर बाय छत्तीस, तो एक्स बराबर रूट बी स्क्वायर बाय छत्तीस प्लस डी स्क्वायर बाय छत्तीस। छत्तीस को मैं बाहर कर दूँगा रूट से, छह ही आ जाएगा ऑटोमेटिकली, छह का स्क्वायर तो होता है B square plus D square upon में अलग से क्या आएगा छत्तीस। तो ऑप्शन कौन सा मिल रहा है? एक्स बराबर root B square plus D square by six, लेकिन दो ऑप्शन है ऐसे तो। ये तो कह रहा है कोर सेक्शन कैसा होता है, पहला है स्क्वायर विद साइड ये होती है, रोम्बस विद साइड ये, तो ये स्क्वायर है या रोम्बस है? अरे स्क्वायर तब होता जब ये 90 डिग्री होता, तो क्या आएगा रोम्बस विद साइड, साइड कितनी है उसकी root B square plus D square by छत्तीस। तो अपना इसके अंदर आंसर क्या आएगा? Rhombus with side root B square plus D square by six. अब देखते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार सौ पिचासी। क्वेश्चन नंबर चार सौ पिचासी क्या कहता है?
चार सौ पिचासी कहता है the core of a circular section short column of diameter D is a concentric circular area having a diameter. Core पूछ रहा है किसका? सर्किल का। तो मैंने आपको सर्किल का बताया कि जो हमारा ये कोर, ये जो डिस्टेंस है, इसेंट्रिसिटी की बात करते हैं तो इसेंट्रिसिटी कितनी होती है? डी बाय एट और डी बाय एट। और अगर बात करते हैं कोर की तो कोर तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हो गई, तो D by eight plus D by eight D by four. तो आपसे क्या पूछा है उसने? उसने हमसे पूछा है आप तो कोर बताओ, तो कोर क्या आएगा? डी बाय फोर आंसर आएगा। इसमें क्या आएगा? D by four. Question number चार सौ छियासी। तो ऐसे क्वेश्चन में गलती नहीं करें, अदरवाइज बहुत दुख होगा आपको कि हमने अच्छे से पढ़ा नहीं, तो ध्यान से पढ़ लेना, मेरी बात को ध्यान रखना। आप इसेंट्रिसिटी पूछ रहा है या फिर कोर पूछ रहा है, इसेंट्रिसिटी पूछ रहा है तो केवल ये होगा और कोर पूछ रहा है तो डी बाय फोर होगा। ऑप्शन चार सौ छियासी, क्वेश्चन नंबर चार सौ छियासी, for a eccentric load on a circular section not to cause any tension in it, the eccentricity of loading should not exceed. Eccentricity पूछ रहा है आपकी बात, इसेंट्रिसिटी कितना होगा? वो डी बाई एट होगा। आंसर क्या आएगा इसमें हमारा? डी बाई एट होगा। तो बहुत अच्छे क्वेश्चन है ये, इस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। चार सौ सत्तासी क्या कहता है भाई? क्वेश्चन नंबर चार सौ सत्तासी क्या कहता है? A short column of external diameter D and internal diameter D is subjected to load W with an eccentricity E. कोई ऐसा कॉलम है, एक्सटर्नल डायमीटर है D और इंटरनल है small d, causing zero stress at an extreme fibre, then the value of E must be. वही इसेंट्रिसिटी पूछ रहा है कि उसमें स्ट्रेसेस क्या हो, टोटल स्ट्रेसेस जीरो हो जाए, मतलब बैंड उसके अंदर कंप्रेशन कंप्रेशन हो, टेंशन उत्पन्न नहीं हो। तो ऐसे केसेस में होलो सर्कुलर वाले केस में इसेंट्रिसिटी होती है हमारी आउटर डायमीटर का स्क्वायर प्लस इनर डायमीटर का स्क्वायर अपॉन में एट इंटू में आउटर डायमीटर, ऐसे निकालते हैं। ध्यान रखना आप हमेशा, ये आउटर आएगा भाई, इनर नहीं आएगा। ऑप्शन में देखो हमारा कौन सा आएगा, D square plus D square by eight D, option B आएगा। चार सौ सत्तासी में क्या आएगा? ऑप्शन बी आएगा। क्वेश्चन नंबर चार सौ अट्ठासी देखते हैं अपन। चार सौ अट्ठासी क्या कहता है? चार सौ अट्ठासी क्या कहता है? A short column of external diameter D1 and internal diameter D2. External D1 है, इंटरनल D2 है, ठीक। Carries an external load W for no tension condition the eccentricity. Same question है भाई। अब की बार क्या हो जाएगा, ये, ये तो हो जाएगा D1 और ये हो जाएगा D2, खत्म बात। ऑप्शन कौन सा मिल रहा है? ऐसा ऐसा मिल रहा है आपको ऑप्शन सी मिल रहा है, D one square plus D two square upon में एट डी वन। चार सौ नवासी, क्वेश्चन नंबर चार सौ नवासी क्या कहता है? A hollow circular column of internal diameter D and external diameter 1.5 D. अब की बार क्या बोल दिया, इंटरनल तो है स्मॉल डी और एक्सटर्नल है 1.5 स्मॉल डी, डेढ़ गुना है अंदर। The maximum distance of the point of application of load from the center for no tension. Same question है, इसेंट्रिसिटी पूछ रहा है, तो इसेंट्रिसिटी क्या हो जाएगी हमारी, ई, ई बराबर एक्सटर्नल का स्क्वायर, एक्सटर्नल मतलब कितना है हमारा 1.5 डी का स्क्वायर प्लस इंटरनल का स्क्वायर अपॉन में एक्सटर्नल इंटू में 8 इंटू में एक्सटर्नल डायमीटर, ये तो होता है एट डी। तो भाई इसको मैं सॉल्व करता हूँ, 1.5 का स्क्वायर करोगे आप, 1.5 मतलब 15 मान लो, 15 15 225, 2.25 डी का स्क्वायर प्लस में डी स्क्वायर अपॉन में 8 इंटू में 8 का डेढ़ गुना कितना हो गया बारह डी। तो ई बराबर 2.25 और एक तीन पॉइंट पच्चीस डी स्क्वायर अपॉन में बारह डी, डी से डी कैंसिल, तीन पॉइंट पच्चीस डी अपॉन में ट्वेल्व। ऐसा कोई ऑप्शन मिल रहा है? ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा, लेकिन आपको मालूम है मेरा या तो ऑप्शन बी होगा या डी होगा, क्योंकि आपको दिख रहा है इसमें, इसको आप अगर 3 मानते हो तो 3 चौक 12 मतलब डी बाय फोर, इसको 4 मानते हो तो चार तिया बारह डी बाय थ्री, मतलब आंसर मेरा डी बाय फोर और डी बाय थ्री के बीच में होगा। तो ऑप्शन ए और सी तो होंगे ही नहीं, मुझे अंदाज ही तो निकालना है। अब देखो मैं, अ, डी बी ऑप्शन पुट करके देखता हूं, इसमें बी में नीचे क्या है 48 है, तो ये 48 कब होगा जब मैं इसको 4 से गुणा करूं, और ऊपर भी 4 से गुणा करना पड़ेगा। तो अपन करके देखते हैं इसको, तो ऊपर करते हैं 4 से गुणा क्या आया मेरा, चार तिया बारह और एक तेरह डी अपॉन में बारह चौक अड़तालीस, मतलब मेरा ऑप्शन कौन सा आएगा, बी आएगा, ऑप्शन बी। इस तरह से करना अपन को, तो अपन वो तब कर पाएंगे जब मुझे ये फॉर्मूला पता हो भाई, कौन सा, D square plus D square upon में एट डी। अब करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 490। क्वेश्चन नंबर 490 ये क्या कहता है, a short column of external diameter of ढाई सौ M M and internal diameter डेढ़ सौ एम एम। वही क्वेश्चन वैसा ही है, इंटरनल तो है डेढ़ सौ, एक्सटर्नल है वही ढाई सौ M M. Carries an eccentric load of 1000 kilonewton, the greatest eccentricity which the load can have without producing tension. वही टेंशन eccentricity E निकालनी है। E बराबर एक्सटर्नल का स्क्वायर इंटरनल का स्क्वायर 8 इंटू में एक्सटर्नल। एक्सटर्नल कितना है ढाई सौ का स्क्वायर, ये कितना है प्लस में डेढ़ सौ का स्क्वायर अपॉन में एट इंटू में ढाई सौ। ढाई सौ का स्क्वायर पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस डबल जीरो, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस डबल जीरो, ढाई सौ इंटू आठ टू थाउजेंड, दो जीरो से दो जीरो दो जीरो कैंसिल, दो सौ पच्चीस, छह सौ पच्चीस, आठ सौ, साढ़े आठ सौ बटे बीस, एक जीरो से एक जीरो गई, बयालीस पॉइंट पाँच क्या एम एम। तो आंसर क्या आएगा हमारा, बयालीस पॉइंट पाँच एम एम, ऑप्शन डी आएगा। तो ये आप वैसे तो ये देखो क्वेश्चंस, अ, मैं आपको बोल सकता था कि आप अपने आप सेल्फ कर लें डी क्वेश्चन, क्योंकि प्रैक्टिस आपको करनी है। देखो ऐसे क्वेश्चंस की तो आप ये क्वेश्चन देखते अपने आप वीडियो को, अ, थोड़ा फॉ-, आगे बढ़ा दिया करो अपने आप, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको कर रहे हैं, मैं तो आपको साथ सारे क्वेश्चन कराऊंगा, इनको आप तब देखो जब आपसे नहीं हो पा रहा है। ये तो कैलकुलेशन है भाई, कुछ नहीं है इसके अंदर कैलकुलेशन के अलावा। प्रैक्टिस आपको करनी है, मुझे नहीं करनी। तो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस आप करोगे उतना ही आपको फायदा होगा। तो अपना ये वाली जो यूनिट थी वो भी कंप्लीट हो चुकी है। अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार सौ इक्यानवे, कॉलम का है वो, कॉलम का है चार सौ इक्यानवे। ये देखते हैं भाई ये क्या कहता है। A long vertical member subjected to an axial compressive load is called. Long vertical member, इसने साफ साफ बोल दिया लॉन्ग वर्टिकल मेंबर है, तो वर्टिकल मेंबर हमारा जिस पर कंप्रेशन लग रहा है वो कॉलम कहलाता है। कंप्रेशन तो बहुत सारे मेंबरों पर लगता है, लेकिन कुछ मेंबर हमारे ऐसे होते हैं जो वर्टिकल है उस पर लग रहा है, कुछ हमारे कैसे हैं इंक्लाइंड हैं उन पर कंप्रेशन लग रहा है। तो ये भी कंप्रेशन मेंबर है, ये भी कंप्रेशन है, लेकिन वर्टिकल है तो कहलाएगा कॉलम, और इंक्लाइंड है और उसका यूज कर रहे हैं हम किसमें, ट्रस के अंदर कर रहे हैं यूज, तो वो कहलाता है हमारा स्ट्रट। तो स्ट्रट भी हमारा कंप्रेशन मेंबर है, ये भी कंप्रेशन मेंबर है, लेकिन उसने साफ साफ बोल दिया कि वर्टिकल, तो आंसर आएगा कॉलम। तो इसमें आंसर क्या आएगा हमारा, कॉलम आएगा। चार सौ बानवे क्या कहता है, स्ट्रट कैरीज, स्ट्रट पे क्या लगता है भाई, कंप्रेसिव लोड, मैंने आपको बताया। स्ट्रट पर भी कंप्रेसिव लगता है, दोनों में अंतर क्या है, स्ट्रट जो होता है हमारा जरूरी नहीं है वर्टिकल हो, वो हमारा वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, इंक्लाइंड कुछ भी हो सकता है, लेकिन किसमें, ट्रस के अंदर होगा। चार सौ तिरानवे, क्वेश्चन नंबर चार सौ तिरानवे क्या कहता है, ये कहता है the maximum axial load which is just sufficient to keep a column in a small deflected shape is called. देखो भाई मेरा ये कॉलम था, इस पर मैं लोड लगा रहा हूं, मैंने सौ लगा दिया, बढ़ाता गया सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ। अगर ये लॉन्ग कॉलम है तो एक टाइम ऐसा आएगा भाई, बांस मान लो, बांस, बांस पर आपने लोड लगाया ही हूं, ठीक है, आप लगाते गए, लेकिन आप उसकी वैल्यू बढ़ाते गए सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ, पांच सौ पे क्या हुआ, वो बांस जो था हमारा वो ऐसे हो गया, बकल हो गया, बेंड हो गया। इसका मतलब क्या है कि वो मैक्सिमम कितना झेल सकता था, वो चार सौ निन्यानवे झेल सकता था, पांच सौ होते ही तो वो बेंड हो गया। तो जितना लोड वो मैक्सिमम झेल सकता है, लोड मतलब न्यूटन किलोमीटर में आएगा, उसको बोलते हैं पीसीआर, क्रिटिकल लोड, चाहे बोलो आप क्रिपलिंग लोड, चाहे बकलिंग, तीनों का मतलब एक ही है। क्रिटिकल मतलब ये क्रिटिकल वैल्यू है, इससे ज्यादा नहीं झेलेगा। क्रिपलिंग का मतलब इतने पर वो क्रिपल हो जाएगा, बेंड हो जाएगा। बकलिंग का मतलब बेंडिंग होता है वर्टिकल प्लेन में। तो हमारा आंसर क्या आएगा, क्रिपलिंग लोड, बकलिंग, क्रिटिकल, तीनों ही एक ही नाम है, ऑप्शन डी आएगा। और <clears throat> अब देखते हैं चार सौ चौरानवे, क्वेश्चन नंबर चार सौ चौरानवे क्या कहता है? लो लॉन्ग कॉलम फेल्स बाय। अब आप ये भी देख लीजिए, कॉलम हमारे, हम जनरली तीन प्रकार के कॉलम को डिवाइड करते हैं। एक तो हम ये है लॉन्ग, ये है शॉर्ट, ये है इंटरमीडिएट या मीडियम कॉलम। शॉर्ट कॉलम पर आप जब लोड लगाओगे तो ये ऐसे फट जाएँगे बीच में से, मतलब क्रशिंग के द्वारा टूटेंगे। इस पर आप लोड लगाओगे तो बेंड हो जाएँगे, मतलब बकल हो जाएँगे, ये बकलिंग के द्वारा फेल होते हैं। इसमें दोनों चीज हो सकती है, क्रशिंग भी और बकलिंग भी। अब ये जो कॉलम होते हैं तीनों, इनको हम डिफाइन किसके आधार पर करते हैं? इसको हम करते हैं, एक पैरामीटर होता है हमारा लैम्डा। लैम्डा मतलब सिलेंडरनेस रेशियो। इसको आप तसल्ली से समझ लो एक बार, इससे आधारित बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, पता ही नहीं आएगा। तो सिलेंडरनेस रेशियो, सिलेंडर पतलापन, पतलेपन का रेशियो, जितना कितना ज्यादा पतला है, पतला को आप कैसे बताओगे? भाई मेरे पास तो ये मार्कर है और मेरे पास क्या है, मेरे पास एक सिलेंडर है गैस का। तो आप क्या कहोगे सर ये ये सिलेंडर है, सिलेंडर का मतलब ये पतला है। भाई आप कुछ भी चीज मान लीजिए, मेरे पास लकड़ी है, कोई हमारे पेड़ का तना है बहुत मोटा, इतना मोटा तना है पेड़ का, उसकी हाइट इतनी है यहां से लेके यहां तक दस फीट का है। इन दोनों में कंपैरिजन कर रहा हूं मार्कर और उसमें, आप क्या कहोगे सर ये पतला है, सिलेंडर है। ये क्यों पतला है भाई? क्योंकि इसकी जो लेंथ और जो इसका डायामीटर है, लेंथ और डायमीटर का रेशो जो है वो बहुत ज्यादा है इन कंपैरिजन टू ट्री। उसकी लेंथ और डायमीटर का रेशो, इसका डायमीटर बहुत कम है इसकी लेंथ की तुलना में, तो ये पतला है। अब मैं क्या कर रहा हूं, इस मार्कर को एक सीख से कंपैरिजन कर रहा हूं, झाड़ू की सीख से। अब क्या, अब क्या हो गया सिलेंडर, अब झाड़ू की सीख हो गई सिलेंडर। इसके कंपैरिजन में तो मैं तुलना कर रहा हूं मैं तो, अब झाड़ू की सीख सिलेंडर होगी, क्यों? उसका डायमीटर तो बिल्कुल ही कम होता है, डायमीटर बहुत कम होता है, लंबाई ज्यादा है, उसका L by D ratio, length और डायमीटर रेशो और भी ज्यादा हो गया। ये तो बात थी डायमीटर मतलब हमारे सर्कुलर सेक्शन की। अगर सर्कुलर नहीं होता तो आप कौन सा, कौन सी उसके अंदर डायमेंशन लेते, ये लेते छोटी वाली डायमेंशन। कौन सी डायमेंशन लेते? लीस्ट लेटरल डायमेंशन, ठीक है। तो कौन सी देते आप? एल एल डी। तब आप कौन सा रेशो देखते इसकी लेंथ का? अगर मान लीजिए मेरे पास चौक और जैसे तीली होती है ना हमारे, आ, उसकी माचिस की तीली होती है, वैसे तीली अगर हमारी लंबी तीली होती तो वो तो चौकोर होती है, राउंडेड तो होती नहीं है वो हमारी। तो आप उसमें क्या लेते, उसकी लेंथ और लीस्ट लेटरल डायमेंशन का रेशो। तो वो वाला रेशो क्या होता, आप देखते कितना रेशो बैठ रहा है, पतला है। तो पतलेपन को आप किससे देखते हो, लंबाई। पहले हम देखते थे किससे, लेंथ और लीस्ट लेटरल डायमेंशन के रेशो से। लेकिन धीरे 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 एक पैरामीटर आया, वो क्या आया हमारा, लेंथ की जगह हम लेने लगे। इस कंप्लीट लेंथ हमारे लिए यूजफुल नहीं होती, उसमें से कुछ पार्ट लेंथ का यूजफुल होता है। मान लीजिए हमारा कोई कॉलम है, उसको वो 10 मीटर का है, तो 10 मीटर पूरी लेंथ का में पूरी पूरी लेंथ बकलिंग के अंदर हमारी फेल नहीं होती है, थोड़ी सी लेंथ फेल होगी, कहाँ से कहाँ तक की फेल होगी वो मैं आपको बताऊँगा आगे। तो वो जो लेंथ होती है जो हमारी यूजफुल है उसे बोलते हैं इफेक्टिव लेंथ। इफेक्टिव लेंथ हमारी होती क्या है एक्चुअल में? मान लीजिए कोई भी कॉलम है, उस कॉलम को मैं मान लो अगर मैं इस कॉलम को हॉरिजॉन्टल कर देता हूं, क्या बन गया है ये? ये फिक्स्ड बीम बन गई हमारी, ये फिक्स्ड बीम बन चुकी है। तसल्ली समझ लेना इस कॉन्सेप्ट को। वैसे मैंने क्लास में बताया ये उनके लिए जिन्होंने क्लासेस ही नहीं ली, डायरेक्टली क्वेश्चन बैच ले रहे हैं। तो इसको अगर मैं हॉरिजॉन्टल कर देता हूं, ये मेरी फिक्स्ड बीम बन चुकी है, और फिक्स्ड बीम पर कोई लोड लगाते हो तो बीएमडी ऐसा बनता है। इसका मतलब इसमें क्या है, दो पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर बनते हैं। तो जो दो पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर हैं हमारे, ये इन दोनों पॉइंट के बीच की जो दूरी होती है वही हमारी क्या कहलाती है, इफेक्टिव लेंथ। तो कॉलम की टोटल लेंथ तो ये थी एल, और इफेक्टिव लेंथ क्या होती है हमारी ये। तो इफेक्टिव लेंथ क्या होती है कॉलम की, पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर के बीच के डिस्टेंस। अब मैं इसको सीधा कर देता हूं, तो देखो सीधा कर दिया तो ये और ये पॉइंट, इन दोनों पॉइंट के बीच की दूरी हमारी क्या कहलाती है, इफेक्टिव लेंथ। तो एल इफेक्टिव क्लियर है भाई। तो इफेक्टिव लेंथ अलग-अलग होती है हमारी, अलग-अलग कंडीशन में। हो सकता है कॉलम के दोनों एंड हमारे फिक्स हो, दोनों हमारे हिंज हो, एक फिक्स एक हिंज, ये मैं आपको नेक्स्ट में बता दूँगा अभी कि क्या होती है एल इफेक्टिव। फिलहाल तो ये समझ में आ गया आपको एल इफेक्टिव क्या होती है। एल इफेक्टिव होती है हमारे पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर के बीच की डिस्टेंस। अब बात आती है हमारे उसके बाद में लीस्ट लेटरल डायमेंशन, मतलब ये डायमेंशन को ना लेकर के एक अलग पैरामीटर लेने लगे, वो क्या होता है हमारा radius of gyration, R minimum. ये क्या होता है भाई, मान लीजिए मेरा ये क्रॉस सेक्शन है, ये इसका सेंटर है, इस सेंटर से इस क्रॉस सेक्शन को कितनी दूरी पर रखूँ कि मेरा जो इसको मैं इतनी दूरी पर रखा, वो मुझे नहीं मालूम कितनी दूरी पर रखा, 100 एम एम की दूरी पर रखा मैंने इस क्रॉस सेक्शन को, और फिर मैं इस क्रॉस सेक्शन का इस एक्सिस के रेस्पेक्ट में क्या निकाल रहा हूँ, moment of inertia parallel axis theorem से। और वो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आया उसकी वैल्यू उतनी ही थी जितनी इसकी खुद की मोमेंट ऑफ इनर्शिया की थी इसके सीजी के सापेक्ष में। तो ये जो डिस्टेंस होती है ना, जिस डिस्टेंस पर मैंने इसको रखा है और मोमेंट ऑफ इनर्शिया दोनों के बराबर बैठे हैं मेरे, तो उस डिस्टेंस को अपन बोलते हैं रेडियस ऑफ जायरेशन। तो रेडियस ऑफ जायरेशन क्या होती है, ये किसी भी सेक्शन के सेंटर से वो डिस्टेंस होती है जहाँ पर उस सेक्शन को प्लेस करने पर, रखने पर उतना मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्राप्त होता है जितना कि उस सेक्शन के खुद का था सीजी के सापेक्ष में। तो ये होता है हमारा आर। और रेडियस ऑफ जायरेशन को कैसे निकालते हैं अपन मैथमेटिकली, ये तो मैंने फिजिकली बताया, रूट आई अपॉन ए से अपन निकालते हैं। कई जगह इसको आर से नोट करते हैं, कई जगह के से, एक ही चीज है दोनों। तो भाई अब बाद में क्या लेने लगे, ये लीस्ट लेटरल डायमेंशन को ना लेकर के आर मिनिमम, क्योंकि ये दोनों ही हमारे इफेक्टिव पैरामीटर होते हैं। तो अब बाद में क्या हो गया हमारा स्लेंडरनेस रेशो लैम्डा, लैम्डा हो गया एल अपॉन में आर मिनिमम।
मैं आपको ये क्यों बता रहा था इतनी कहानी, मैं इसलिए बता रहा था कि ये सारी चीजें आगे काम आने वाले, तो आपको पता होना चाहिए स्लेंडरनेस रेशियो क्या होता है, एल इफेक्टिव क्या होता है, आर मिनिमम क्या होता है। अब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, अब आप क्वेश्चंस को इजीली कर पाओगे। अब मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि जो हमारा ये, अ, डिफाइन किया गया है कि शॉर्ट कॉलम कौन से होंगे, शॉर्ट कॉलम वो होंगे जिनके लैम्बडा की वैल्यू 32 से कम होती है, लॉन्ग वो होंगे जिनके लैम्बडा की वैल्यू 120 से ज्यादा होगी, और इंटरमीडिएट होते हैं जिनकी लैम्बडा की वैल्यू 32 और 120 के बीच में होती है। बात क्लियर है? तो ये हमारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। अब अपन क्वेश्चन करते हैं आगे। तो आपसे तो केवल ये पूछा था लॉन्ग कॉलम फेल्स बाय, किसमें फेल होती है लॉन्ग कॉलम हमारे? बकलिंग के अंदर। चार सौ चौरानवे आएगा हमारा बी। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, चार सौ पचानवे। तो आपको ये एल इफेक्टिव ये सारी चीजें क्लियर हो गई क्या होती है। अब ज-, जहां पर भी ये क्वेश्चन आएगा आगे वहां पर मैं दोबारा एक बार बता दूंगा। चार सौ पचानवे देखो, a column that fails due to direct stress is called. Direct stress crushing के कारण कौन सा फेल होता है हमारा? शॉर्ट कॉलम, लॉन्ग कॉलम नहीं होता। क्वेश्चन नंबर चार सौ छियानवे, a column is known as medium size if its slenderness ratio lies between. Medium या इंटरमीडिएट कॉलम कौन से होते हैं जिसका स्लेंडरनेस रेशो हमारा बत्तीस से एक सौ बीस के बीच में होता है, मैंने आपको अभी बताया था। क्वेश्चन नंबर चार सौ सत्तानवे, the failure of column depends upon. Failure किस पर डिपेंड करता है भाई? अभी मैंने बताया था, ये डिपेंड करता है हमारे लैम्बडा की वैल्यू पर, कितना स्लेंडरनेस रेशियो है उसका। अगर बत्तीस से कम है तो क्रशिंग में फेल होगा, बत्तीस से एक सौ बीस के बीच में दोनों चीजों में फेल हो सकता है, एक सौ बीस से ज्यादा है तो बकलिंग में। तो क्या आएगा इसके अंदर हमारा स्लेंडरनेस रेशियो। क्वेश्चन नंबर चार सौ अट्ठानवे, the ratio of the length of the column to the minimum radius of gyration of the cross section क्या कहलाता है? लेंथ ऑफ कॉलम और मिनिमम रेडियस ऑफ जायरेशन, क्या बोलते हैं इसको? स्लेंडरनेस रेशियो बोलते हैं। और ये मैंने आपको बताया था आर क्या होता है, रूट आई बाय ए होता है। क्वेश्चन नंबर चार सौ निन्यानवे, the slenderness ratio of a column is zero when its slenderness ratio zero कब होगा भाई? लैम्बडा की वैल्यू जीरो कब होगी? जब या तो ये जीरो हो जाए या फिर इसकी वैल्यू अनंत हो जाए नीचे वाले की, इन दोनों में से कोई एक चीज होनी चाहिए। अब देखो ये कह रहा है effective length is equal to actual length, जब इफेक्टिव लेंथ हमारी एक्चुअल लेंथ के बराबर हो जाए तब, बिल्कुल नहीं। लेंथ इज वेरी लार्ज, इसको बहुत ज्यादा कर दोगे ये भी बढ़ जाएगा, जीरो तो नहीं हो रहा। Length is equal to its radius of gyration, इसकी वैल्यू are के बराबर हो जाएगी तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, लैम्बडा की वन हो जाएगी। तीनों में कोई सा भी नहीं है, तो आंसर क्या आएगा इसमें, none of these. Question number पांच सौ देखिए अब आप, Slenderness ratio of a 5 metre long column hinged at both ends and having a circular cross section with diameter 160 mm is. अब ये कह रहा है इसका डायमीटर तो है 160 mm, लैम्डा पूछ रहा है, एल है 5 मीटर, तो लैम्डा क्या होता है, एल इफेक्टिव अपॉन में आर मिनिमम। पहले मैं आपको ये बता देता हूं इफेक्टिव लेंथ के बारे में, इसने आपको लेंथ दी है तो देखो भाई कई सारी चीज होती है हमारी, क्या क्या चीज होती है। एक तो ऐसा होगा दोनों ही एंड हम आपके हिंज हैं, एक होगा दोनों ही फिक्स हैं, एक होगा एक फिक्स और दूसरा हिंज है, और एक क्या है चौथा हमारा एक फिक्स और दूसरा फ्री है। तो एक दो तीन चार, चार एंड हो गए हमारे, चार प्रकार के कॉलम हो गए। जब हमारा ये एंड दोनों हिंज होते हैं उस वाले केस में जो लेंथ होती है एक्चुअल वही क्या होती है हमारी इफेक्टिव लेंथ। तो इफेक्टिव लेंथ क्या है, जो हमारी एक्चुअल लेंथ है वही हमारी क्या होगी इफेक्टिव लेंथ होगी। जब दोनों फिक्स होते हैं उस वाले केस में क्या होती है, मैंने आपको बताया था बिल्कुल मिड पॉइंट पे, तो इस वाले केस में टोटल लेंथ की हाफ होती है हमारी इफेक्टिव लेंथ। एक फिक्स एक हिंज है तो इन दोनों के बीच की वैल्यू आएगी, तो वो होती है एल इफेक्टिव बराबर एल बाय रूट टू। और जब एक फिक्स है दूसरा फ्री है तो हमारी इफेक्टिव लेंथ होती है टू एल, दुगने एल के बराबर। अब सबको ये तो याद तो सबको होंगे, हंड्रेड परसेंट मुझे मालूम है आप सभी को याद है ये, लेकिन इसमें कंफ्यूजन होगा सर इसमें टू एल क्यों है। अरे भाई देखो इसका अगर आप देखते हो ना, मैंने आपको क्या बताया इफेक्टिव लेंथ क्या होती है, जो हमारे पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर होते हैं उनके बीच की दूरी। तो इस वाले केस में कैसा बनता है देखो डायग्राम, इस वाले केस में बनता है ये ऐसे, एक पॉइंट ये रहा, दूसरा पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर ये रहा, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कैसे होगी, देखो यहां से यहां तक की दूरी हमारी एल और यहां से यहां तक की दूरी भी एल, तो कितनी हो गई भाई टू एल हो गई ना। तो जमीन के अंदर तक की लेते हैं इसके अंदर, क्योंकि दूसरा पॉइंट यहां बन रहा है, एक पॉइंट यहां बन रहा है, तो ये होती है हमारी इफेक्टिव लेंथ टू एल इस वाले केस में। तो अब आप देखिए, आपको अब, अब चारों चीजें आपको याद रखनी है, इसको आप उतार लो कहीं पे। दोनों एंड हिंज है तो वही रहेगी लेंथ, एक दोनों फिक्स है तो एल बाई टू हो जाती है, एक फिक्स एक free L by root two, और एक फ्री है दूसरा फिक्स है तो टू एल। अब आपको तो क्या बोल दिया, दोनों, दोनों एंड हिंज बोल दिया, दोनों एंड हिंज बोल दिया, इसका मतलब जो लेंथ दी हुई है वही क्या हो जाएगी आपकी इफेक्टिव लेंथ पांच हजार एम एम, पांच मीटर पांच हजार एम एम। आर मिनिमम कैसे निकालोगे आप सर्कुलर का, आर होता है आई अपॉन ए, ये भी आप ध्यान से देखें, आई कितना हो सर्किल का, pi D four by sixty four, area क्या होता है, pi D square by four. तो पाई डी स्क्वायर से कैंसिल हो गया, क्या बचा, ये बचा मेरा डी स्क्वायर अपॉन में ये कितना हो गया चौंसठ, तो डी बाय फोर। अब आपको ये चीज ध्यान रखनी है भाई, हमेशा बार बार नहीं निकालेंगे। सर्कुलर की रेडियस ऑफ जायरेशन कितनी होती है हमारी, डी बाय फोर के बराबर होती है। सर्कुलर की रेडियस ऑफ जायरेशन कितनी होती है, डी बाय फोर होती है। तो अब यहां पर मैं पुट करता हूं, डायमीटर आपको कितना दे रखा है 160, तो आर की वैल्यू क्या हो गई, डी बाय फोर होती है। तो लैम्बडा बराबर पांच हजार बटे डी बाय फोर, एक सौ साठ बटे चार, चालीस आ गया, पांच हजार बटे चालीस, चार का भाग दोगे इसमें एक सौ पच्चीस एम एम, तो वन ट्वेंटी फाइव एम अपना एक वन ट्वेंटी फाइव अपना आंसर आ गया इसके अंदर। क्या हो गया अपना वन ट्वेंटी फाइव आ गया। तो पाँच सौ में क्या आ गया एक सौ पच्चीस। तो काफी सारी चीजें आपने देखी, आपको अब ये चीज याद रखनी है। रेडियस ऑफ जायरेशन सर्कुलर की कितनी होती है, डी बाय फोर, बार बार नहीं करेंगे अपन इसको, ये आपको डायरेक्टली ध्यान रखनी हो। और क्या चीज ध्यान रखनी है, इफेक्टिव लेंथ, दोनों एंड हिंज तो वही रहेगी, दोनों फिक्स तो एल बाई टू, एक फिक्स एक hinge L by root two, एक फिक्स और दूसरा फ्री तो टू एल। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच सौ एक देखते हैं। For a circular column having its ends hinged, दोनों हिंज हैं, the slenderness ratio is 160, the L by D ratio of the column, दोनों एंड हिंज हैं तो आपका एल अपॉन में आर होता है, ठीक। सर्कुलर कॉलम है, ये लैम्बडा दे रखा है 160 है, एल की वैल्यू आपको एल अपॉन आर कितना होता है सर्कुलर का भी तो बताया मैंने आपको, डी बाय फोर होता है। आर कितना होता है आपका, डी बाय फोर होता है सर्कुलर के लिए। तो ये 160 बराबर फोर ऊपर जाता है, फोर एल बाय डी, चार इधर चला जाएगा तो 160 बटे चार बराबर एल बाय डी, ये कितना आ गया 40 बराबर। तो आपसे यही तो पूछ रहा था एल बाई डी का रेशो, तो एल बाई डी का रेशो कितना होता है भाई, 40 होता है हमारा। कितना अच्छा क्वेश्चन था ये। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 502 देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 502 देखते हैं। The allowable stress in a long column can be increased by the increasing. पहले आप ये समझो अलाउेबल स्ट्रेस मैंने आपको बताया था ना स्टार्ट में, इसके ऊपर हम लोड को बढ़ाते जा रहे हैं, जितने पर टूट जाता है उसको बोलते हैं क्रिटिकल लोड। और अगर मैं उस क्रिटिकल लोड में एरिया का भाग दे दूं तो क्या आ जाएगा, क्रिटिकल स्ट्रेस आ जाएगा, ठीक। क्रिटिकल स्ट्रेस, बकलिंग स्ट्रेस, ये जो क्रिटिकल लोड होता है मेरा पी सी आर, ये होता है pi square E I upon L square, या बोलो pi square E A upon lambda square, दोनों एक ही चीज है भाई। ये तो सबने पढ़ा होगा, ये वाला सबने नहीं पढ़ा होगा, एक ही चीज है ये, दोनों अलग अलग नहीं है।
तो मैं दोनों में से किसी का भी यूज करूं। अब आपको ये तो लोड था, स्ट्रेस निकालना है तो इन दोनों में एरिया का भाग दे दो। तो ये मेरा स्ट्रेस हो गया pi square E I upon में ए एल स्क्वायर, या फिर यहाँ से pi square E A upon में लैम्डा स्क्वायर इंटू में ए से ए कैंसिल, तो मेरा जो सिग्मा ये आया कितना आया, सिग्मा सी आर बराबर पाई स्क्वायर ई अपॉन में लैम्डा स्क्वायर। ठीक है, लैम्डा क्या होता है, एल अपॉन आर होता है, pi square R square upon में एल स्क्वायर, वही चीज आ रही है हमारे। अब आप देखिए इसके अंदर ये कह रहा है कि अलाउेबल स्ट्रेस को आपको बढ़ाना है, क्या करोगे, रेडियस ऑफ जायरेशन बढ़ा दें तो बढ़ जाएगा क्या, सही बात है, रेडियस ऑफ जायरेशन बढ़ा दोगे तो ये बढ़ जाएगा। ये दोनों फॉर्मूले याद रखना भाई, ये लोड के हैं और ये स्ट्रेस के हैं। ये लोड है, इसमें एरिया का भाग दे दिया तो ये स्ट्रेस आ गया। तो अपना आंसर तो यही खत्म हो गया। 502 में क्या आएगा मेरा, ए आएगा। रेडियस ऑफ जायरेशन बढ़ा देंगे तो ये क्रिटिकल स्ट्रेसेस मेरे इंक्रीज हो जाएंगे। इसमें क्या आएगा, 502 में आएगा मेरा ए ऑप्शन। अब आपको ये फॉर्मूला याद रखने हैं दोनों क्रिटिकल स्ट्रेसेस के। Pi square E upon lambda square क्या होता है, pi square E upon lambda square critical stress होता है। 503, radius of gyration of the section if cross section area A and moment of inertia I about centroidal axis is, क्या होती है R, root I by A होती है, पता है हमको। क्वेश्चन नंबर 504, the radius of gyration of a rectangular section, rectangular section है जिसकी डेप्थ डी दे रखी है, विड्थ बी है, उसकी निकालो भाई क्या होगी रेक्टेंगल की, आई क्या होता है B D Q upon twelve, area B into D, B D से बी डी कैंसिल, क्या बचा मेरा ऊपर D square by twelve, R बराबर डी स्क्वायर का तो रूट है तो डी तो बाहर आ गया, अंदर बच गया नीचे अपॉन में रूट ट्वेल्व, डी अपॉन में ट्वेल्व को क्या लिख सकते हैं, चार तिया बारह, चार का रूट कितना हो गया, तो आंसर क्या आएगा D by two root three, option B. पाँच सौ चार में क्या आएगा मेरा ऑप्शन बी आएगा। तो किसी का भी आप निकाल सकते हो। 505 देखते हैं अपन, 505 क्या कहता है, unit of radius of gyration is, आप देख लो रेडियस ऑफ जायरेशन की यूनिट क्या बैठ रही है, रेडियस ऑफ जायरेशन क्या है मेरा D by two root three, D क्या होता है डायमीटर, किसमें होगा एम एम में, तो आंसर क्या आएगा मेरा ओनली एम एम आएगा। 505 में क्या आएगा, अब देखो आप दो चीज पढ़ चुके हैं रेडियस ऑफ जायरेशन, ये तो रेक्टेंगल का है और सर्कुलर का डी बाय फोर। अब आप इसको भी ध्यान रख सकते हो डायरेक्टली, जिससे आपको वहां पर कैलकुलेट करना नहीं पड़े, टाइम जो है कम लगे। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 506, क्वेश्चन नंबर 506, ये क्या कहता है? The radius of gyration of a circle of radius R is equal to, circle की रेडियस दे रखी है आर, उसकी रेडियस ऑफ जायरेशन पूछ रहा है। हमें पता है डायमीटर का डी बाय फोर होता है, रेडियस क्या होती है, आपको रेडियस की टर्म में पूछ रहा है तो डायमीटर क्या होता है, रेडियस का दुगना होता है। तो ये आ गया मेरा आर बाय टू। तो रेडियस ऑफ जायरेशन कितनी होगी, आर बाय टू। अगर डायमीटर बोलता तो डी बाय फोर और रेडियस दे रखा तो आर बाय टू। तो ऑप्शन क्या आएगा इसमें मेरा, 506 में बी आएगा। क्वेश्चन नंबर 507 देखते हैं अपन। A strut 3 meter long is 60 mm in diameter. One end of the strut is fixed while its other end is hinged. What is the effective length? अब ये इफेक्टिव लेंथ पे आ गए। तो इफेक्टिव लेंथ देखो किसकी पूछ रहा है, एक फिक्स है दूसरा हिंज है। आपको पता है कितनी होती है, एल इफेक्टिव बराबर एल बाय रूट टू होती है, यही तो होती है। तो टोटल लेंथ कितनी है इसकी, लेंथ है 3 मीटर, मतलब 3000 एम एम अपॉन में रूट टू है। डायमीटर का तो कोई काम ही नहीं, इफेक्टिव लेंथ पूछ रहा है, 3000 बटे रूट दो। सिंप्लिसिटी के लिए मैंने इसको ऊपर नीचे गुणा कर दिया, ऊपर नीचे रूट दो से गुणा कर दूंगा तो मेरा क्या हो जाएगा, नीचे वाला रूट दो रूट दो दो बन गया, तो 3000 बटे दो रूट दो, तीन हज़ार बटे दो कितना आ गया, 1500 रूट दो, पंद्रह सौ, तीन मीटर है ना, इसको मीटर में चलने दो आप, इसको मीटर में ही चलने दो। डेढ़ रूट दो, रूट दो की वैल्यू कितनी होती है भाई, डेढ़ गुणा में एक पॉइंट चार एक चार, इसको भी डेढ़ मान लो, इसको डेढ़ मान लो, तो पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, मेरा आंसर मतलब दो पॉइंट कुछ आना चाहिए, दो पॉइंट कुछ आना चाहिए, दो पॉइंट कुछ क्या है, दो पॉइंट बारह है आंसर। तो पाँच सात में क्या आएगा मेरा ऑप्शन ए आएगा। तो आपको जब कब कर पाए आप, जब आपको पता था कि इस केस में effective length L by root two होती है। अगर आपको दोनों एंड फिक्स बोल देता तो आंसर एल बाई टू होता, मतलब तीन बटे दो बराबर डेढ़। दोनों हिंज बोलता तो वही होता तीन का तीन आंसर, एक फ्री बोल देता तो छह हो जाता है इसका आंसर। तो आपको देखना क्वेश्चन में क्या कंडीशन दे रखी है, उसके अकॉर्डिंग अपना आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 508, radius of gyration of two rectangular column is in a ratio of three raise to one. Radius of gyration मान लो एक कॉलम ए है एक बी है, उनकी रेडियस ऑफ जायरेशन रेशियो दे रखा तीन अनुपात एक। What shall be the ratio of their depth, उनकी डेप्थ का रेशियो क्या होगा? अरे भाई हम जानते हैं रेडियस ऑफ जायरेशन जो होती है वो क्या होती है कॉलम की, रेक्टेंगल की D by two root three.
अपॉन में दूसरे का डायमीटर डेप्थ डी बी मान लो, D B by two root three. यही तो होती है भाई radius of gyration, D by two root three. मैंने ए क्यों लिखा है, ये ए कॉलम की रेडियस ऑफ जायरेशन है तो उसकी ये डेप्थ होगी, ये बी की डेप्थ होगी बी। टू रूट थ्री से टू रूट थ्री कैंसिल, क्या आया मेरा D A by D B. तो इसका रेशो क्या आया, ये भी सेम आया। तो दोनों का रेशो सेम होता है, चाहे आप डेप्थ का बोलो चाहे रेडियस ऑफ जायरेशन का, क्या आएगा मेरा सेम वैल्यू आएगी तीन अनुपात एक। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ नौ, क्वेश्चन नंबर पाँच सौ नौ क्या कहता है, Euler's formula holds goods only for Euler formula. देखो भाई यूलर ने अपना फॉर्मूला दिया था जो मैंने आपको बताया ना, pi square E upon lambda square sigma C R. ये फॉर्मूला किसका है, यूलर का। कई लोग इसको आयलर बोलते हैं, आप कुछ भी बोल सकते हो, प्रोनाउंस कुछ भी करो आप, यूलर है। तो ये हमारा यूलर फॉर्मूला है, sigma C R pi square E upon lambda square, मैं आपको बता चुका हूं। क्या हुआ था एक्चुअल में, इन्होंने जो अपनी थ्योरी दी थी ये दी थी लॉन्ग कॉलम के लिए। किसके लिए दी थी, लॉन्ग कॉलम के लिए, लॉन्ग एक्सियली लोडेड कॉलम। और इन्होंने बोला कि ये जो लॉन्ग कॉलम है किसमें फेल होगा हमारा, बकलिंग के अंदर फेल होगा। ठीक है, प्रैक्टिकली जब इन्होंने उसके लिए इन्होंने क्रिटिकल स्ट्रेस बता दी pi square E upon lambda square, इस तरह से निकलेंगे। जब इन्होंने प्रैक्टिकली एक माइल्ड स्टील का कॉलम लिया और उसके ऊपर ये लोड लगाते चले गए, तो इन्होंने देखा जैसे ही मेरे लैम्डा की, भाई देखो लैम्डा को मैं यहां पे पुट कर देता हूं, तो लैम्डा स्क्वायर बराबर pi square E upon sigma C R, और माइल्ड स्टील का जो स्ट्रेसेस हैं, ये भाई स्ट्रेस कौन से होंगे, बैंड, ये तो हमारे फिक्स है माइल्ड स्टील के, तो माइल्ड स्टील के माइल्ड ढाई सौ M P A, mild steel के तो होता है दो सौ पचास, तो उसका तो फिक्स है, ये वाली वैल्यू हमको मालूम है। तो हम देखना चाह रहे थे कि हमारा लैम्डा की वैल्यू क्या आएगी माइल्ड स्टील के लिए। तो उन्होंने अपने इस फॉर्मूले का यूज किया और प्रैक्टिकल कर रहे थे माइल्ड स्टील पे। तो उन्होंने लोड लगाते चले गए, बढ़ाते गए बढ़ाते गए, अलग अलग कॉलम के लिए देखा कि एक तो उन्होंने छोटा कॉलम लिया, फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा, वो डिफरेंट डिफरेंट कॉलम के लिए उन्होंने देखा, लैम्डा की वैल्यू निकाल रहे थे। ये तो फिक्स है भाई ढाई सौ, माइल्ड स्टील चल रहा है। ई भी फिक्स है माइल्ड स्टील का दो पॉइंट एक दस की पावर पांच न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, पाई की वैल्यू फिक्स होती है। तो वो देख रहे थे कि लैम्डा बराबर मैं अलग अलग कॉलम लिए उन्होंने, एक का तो लैम्डा उन्होंने लिया सौ, दूसरे का लिया उन्होंने पचानवे, फिर लिया उन्होंने नब्बे, ऐसे करते चले गए वो, और ये वैल्यूज देख रहे थे। तो उनका जो कॉलम था ना वो 89 लैम्डा बराबर 89 पर फेल हो गया। और वो फेल किस में हुआ, वो भाई क्रशिंग में फेल हो गया। वो किसमें फेल हो गया, क्रशिंग में हो गया। तो ये तो गड़बड़ हो गई।
यूलर ने तो क्या बोला था कि उन्होंने थ्योरी ही लॉन्ग कॉलम के लिए दी थी, मतलब वो बकलिंग में फेल होगा, लेकिन वो 89 पे, वो कॉलम हमारा 89 पे लैम्बडा बराबर 89 पर फेल हो गया, किसमें? क्रशिंग में। इसका मतलब कि जो यूलर का फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला केवल किसके लिए वैलिड है? Lambda is greater than 89 के लिए वैलिड है, क्योंकि 89 से कम पे तो ये क्रशिंग में फेल हो रहा है, जबकि इन्होंने बताया था कि किसमें फेल होगा, ओनली बकलिंग में फेल होगा। तो इनकी एक ये कमी थी यूलर की, क्या कमी थी कि इनकी थ्योरी केवल और केवल 89 से ज़्यादा के लिए वैलिड है, उससे कम के लिए वैलिड नहीं है, क्योंकि उससे कम पर जो कॉलम है हमारा क्रशिंग में फेल हो जाता है, वो हमारा बकलिंग में फेल नहीं होता, मतलब शॉर्ट कॉलम। तो इनके अकॉर्डिंग, यूलर के अकॉर्डिंग शॉर्ट कॉलम कौन से होंगे? इनके अकॉर्डिंग शॉर्ट कॉलम तो वो होंगे जिनकी लैम्बडा की वैल्यू 89 से कम है, या हम कहें 90 से कम है। 89 पर तो फेल हो रहा है, 90 से कम है, तो वो सारे कॉलम हमारे कौन से होंगे? 89 होती है वैसे जनरली, नवासी, तो वो सारे कॉलम हमारे शॉर्ट होंगे। जबकि हमने पहले क्या पढ़ा था, शॉर्ट कॉलम वो होते हैं जिनकी 32 से कम होती है। तो आपको क्वेश्चन में दे रखा है ना ऐसे ऑप्शन, शॉर्ट कॉलम कौन से होंगे, 32, 120, इन दोनों के बीच में, तो मतलब आपसे जनरल चीज पूछ रहा है। और अगर उसने आपको ऑप्शन दे रखा है शॉर्ट कॉलम कौन सा होगा, 80, 100, इस तरह से 200, 500, तो आप समझ जाओगे वो यूलर वाला पूछ रहा है शॉर्ट कॉलम। तो यूलर के अकॉर्डिंग कौन सा होगा हमारा, जिनकी लैम्बडा की वैल्यू 90 से कम हो या 89 से हमारे कम हो, वो हमारे शॉर्ट कॉलम होंगे। तो ये पूरी पूरी थ्योरी थी यूलर की। तो अब आप देखिए ये 509 में कहता है Euler's formula holds good only for, ये केवल लॉन्ग कॉलम के लिए होता है, शॉर्ट के लिए नहीं होता। इसमें आप करेक्ट कर लेंगे, आपको आंसर शायद ए दे रखा है किताब में, वो मिसप्रिंट से, तो आप इसमें बी कर देंगे, लॉन्ग कॉलम लिख देंगे। तो 509 में क्या आएगा, बी आएगा। 510, Euler's formula for a mild steel long column hinged at both ends is not valid for slenderness ratio. किसके लिए वैलिड नहीं होता? अब भाई हम मालूम है 90 से, वैसे तो नवासी होता है एग्जैक्टली, तो नवासी से कम के लिए वैलिड नहीं होता, लेकिन नवासी तो ऑप्शन में है नहीं, तो हमारा आंसर तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग होगा ना, तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा आंसर क्या होगा, लेस देन 80। ऑप्शन है ही नहीं तो हम क्या लगाएंगे उसमें, 80 लगाएंगे, इससे मिलता इसके आसपास की। तो हमेशा आपके जो आंसर होंगे अप्रोप्रिएट आंसर, अपना आंसर हमेशा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग होगा, क्वेश्चन कैसा पूछ रहा है। अगर आपका क्वेश्चन ये यही होता और ऑप्शन होता उसके अंदर 80, 90, 100, 120, तो क्या लगाते हैं हम 90। और अगर आपका क्वेश्चन होता 80, 80, 90, 89 और 120, तो हमारा आंसर होता 89। तो जो हमारा एग्जैक्ट है उसकी तरफ हम जाते हैं, कौन सा मोर अप्रोप्रिएट है, कौन सा ज्यादा सही है, उसकी ओर हम जाते। तो हमारा आंसर क्या आएगा, 510 में ऑप्शन बी आएगा। तो वही बाकी क्वेश्चन पर करते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.